का तो यह स्टूडेंस आजम चालू करने जा रहे हैं हाँ Technometry ratio यह जो सकते हैं और ग्रमेंटरी करने से पहले मैं आपने एंट्रिडूक्स कर दूँ माइसिल्फ सिय और सुनकतों को एंदर भी मुझे बोलते हैं यह जिस तरह एक चीजने जही में पूछी जाते हैं उसे कवर करने की हम कोशिश करेंगे तो स्टार्ट करते हैं बटा आज के लेक्चर है ना ट्रिक्नोमेटरी रेशो देखें ट्रिक्नोमेटरी रेशो के अंदर अगर हम बात करें तो सबसे पहली बाद यह छूड़ छूड़ी बाते हैं जो आपको पता होती है कि इसब ठीटा की सारी real value के लिए applicable नहीं है यहां पर ठीटा क्या होगा बटा ठीटा होगा ठीटा होगा र मैनस 2n प्लस 1 पीबात करें तो यह वन होगा लेकिन यहां पर भी आपको ध्यान रखना है कि ठीटा के लिए हम कहाँ नहीं ले सकते है बटा, r-npi, clear, ओके, ये सब छोड़ी-छोड़ी चीज़ है, हमें पता होनी चीज़ है, ये basic identities कहलाती है, technometry के अंदर, ओके, आगे बढ़ते हैं, देखिए, अब इस पर एक छूटा सा मैंने example लिया, example बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा example है ये, इसमें लिखा हुआ इसने sin x plus sin square x 1 है, okay, question क्या लिखा हुआ है, sin x plus sin square x अगर 1 है, तो आपको बताना है कि इस expression की value क्या होगी, ठीक है, question ये है, इस expression की value क्या होगी, right, start करते हैं, देखो कैसे करेंगे, अगर मुझे question करना है, okay, तो first of all मैंने क्या सोचा, बहुत sin x plus sin square x 1 है, अगर sin x plus sin square x 1 है, तो यहां से मैं लिख सकता हूँ, sin x equals to 1 minus cos square x, okay, तो यहां से sin x की जो value निकल कर आएगी, वो निकल कर आएगी sin square x, clear है, भई, आपने क्या करा, सबसे पहले आपने देखा, sin x plus sin square x 1 है, तो sin x की value कितनी आगे है बटा, मैंने यहां पर गलत लिख दिया है, sin x की जो value आएगी, okay, sin x की जो value आएगी बटा, वो आएगी 1 minus sin square x, ठीक है, तो sin x equals to आएगा 1 minus sin square x, अच्छा, 1 minus sin square x के आएगा बटा, cos square x, क्या आगया, cos square x, ठीक है, तो sin x किसके एक बल आगया, sin x equals to आगया, cos square x के, right, अब इस question को आगे सोचते हैं, आगे कैसे करेंगे, तो इस expression को ध्यान से देखो आप, cos की power 12x, plus 3 cos की power 10x, plus 3 cos की power 8x, plus cos की power 6, इसको धंग से देखो, अगर आप इस expression को धंग से देखेंगे, तब आपको सौन में आएगा कि बटा, यह expression, this plus this plus this plus this, यह expression पता है क्या लिखा हुआ है, यह expression लिखा हुआ है, cos की power 6, cos की power 6x, plus cos की power 4x, plus cos square x का whole cube, ठीक है, अगर आप इसको ढंक से देखेंगे, तब expression क्या लिखा हुआ बटा, अगर इसको आप ढंक से देखेंगे, तो यह लिखा हुआ है, cos की power 12x, यह लिखा हुआ है, 3 cos की power 10x, यह लिखा हुआ है, 3 cos की power 8x, plus cos की power 8x, इसको लिख सकते हैं, cos की power 4 plus cos square x का whole cube और यह आ गया minus 1 शौर यहां तक आ गया अच्छे यहां तक आने के बाद अब हमें एक छोटा सा काम करना है काम क्या करना है अच्छे देखना आप आपने देखा cos square x किसके बराबर है आपने देखा हुआ cos square x sin x के बराबर है संदना आ गया और sin x square x plus sin x किसके बराबर sin x plus sin square x 1 के बराबर है किसके बराबर है 1 के तो आपका answer आगा बटा 1 minus 1 equals to 0 clear तो इस बार मैं वापिस समझाता हूँ को कुशन कैसे करा सबसे पहले बने लिखा sin x equals to 1 minus sin square x यह बन गया cos square x यह बनने के बाद आपने इस कुशन को लगातार देखा यह जो expression था ना इसको आपको लगातार देखना है बटा अगर आप उस expression को लगातार देखेंगे तो आपको संदना आगा कि यह जो expression आपके सामने लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है cos की पार 4 plus cos square x का whole cube clear, संदना आ गया इसके बाद हम क्या करेंगे इस cos square x को टाकर लिखेंगे sin x इस cos की power 4 को लिखेंगे sin square x sin square x plus sin x की value 1 थी तो answer आ गया 1 minus 1 यानी 0 तो इस question का answer होगा बटा 0, अब हम आगे बढ़ते हैं ओके, देखिए अगर हम technometric की बात करते हैं circular definition of technometric ratio अगर हम बात करें तो देखिए circular definition क्या कहती है circular definition simple सी बात यह कहती है कि जैसे एक circle अपने पास है ओके, एक circle अपने पास है ठीक है इस पर आपने कोई point ले लिया x, y ले आपने x, y ठीक है माल लेते हैं इस circle की जो dds है वो कितनी है? कितनी है? r, ओके, संदना आगया यह angle हमने क्या माल लिया बटा? ठीटा क्या माल लिया? ठीटा, ओके, संदना आगया और यहां से हमने perpendicular draw किया क्या draw किया? perpendicular तो यह y है और यह x है ठीक, तो sin theta की जो actual definition होती है, वो scientific actual definition कहा है? scientific actual definition है, perpendicular distance of this point from X-axis, ठीके, perpendicular distance of this point from X-axis upon radius of the circle, ठीके? क्या definition है? scientific actual definition क्या है? synthetic actual definition byटा है, कि perpendicular distance of this point from X-axis upon radius of the circle, radius of the circle, this is the actual definition of center d'Ir, clear? to center d'Irk actual definition क्या होगी? tsnt'Irk actual definition how गी बटा? y upon r okay, और इसी तरह से अगर custha की बात करें, किसकी बात करें custha की, okay? तो cos theta के actual definition क्या होगी? cos theta के actual definition होगी perpendicular distance from y-axis okay perpendicular distance from y-axis perpendicular distance from y-axis upon radius of the circle perpendicular distance from y-axis upon radius of the circle यानि x upon r यह actual definition है okay यह सब आपको आता है already कि सब मैंने एक सब एक छोटी सी बात बताने के लिए ले लिया दरवाज यह सब चीज़ें आपको आती है किicky know math में sin theta क्या होता है cos theta क्या होता है, उसके actual definition क्या होता है tan theta क्या होता है, cos theta क्या होता है cosec theta क्या होता है, इस हमें आता है अब हम आगे चलते बेखिए technometric functions of allied angles if theta is any angle then आपको 훗ता है minus theta, यह सब जो है कैसे calculate करते हैं, एक छोटा से example पहले के मैं समझायाता हूँ आपको, sin 90-θ, sin 90-θ, okay, देखे, जब भी आपको कभी भी इस तर से लिखना होना, आप पहले क्या गर होगे, आप सबसे पहले quadrant बना लो, ठीक है, ये बटा first quadrant है, ये वाला first quadrant है, ठीक है, ये आपका second quadrant है, ये आपका third quadrant है, ये आपका fourth quadrant है, ये चार quadrant आपके पास है, first quadrant के अंदर हम ये पता है कि ESTC, हम लोग समझते हैं, A, S, T, और C, ठीक है, ESTC, ESTC का मतलब होता है, A का मतलब all positive, first quadrant में क्या होगा बटा, first quadrant में सारे positive होंगे, first quadrant में all positive, सब में आपके first quadrant के जिए इन दर सब positive होंगे, S पर आजाएगे, S में क्या होगा, S में sign, और cosec positive होगा, ठीक है, first bargaining क्या होगा, second में सब साइन, or cosec positive होगा, आचा third में 10, और 10 का उल्टा cot, तैन र Љआ под positive होंगे, ठीक है और 4th में मतलब C C का मतलब होगा 4th में cos और sec positive होंगे यह सब चीज़ें आपको आती है ठीक है 1st quadrant में सारे positive होते है 2nd quadrant में sin और cos sec positive होता है 3rd quadrant में 10 और cos positive होता है 4th quadrant में cos और sec positive होते है clear यहां तक हमें जाना नहीं इसके आगे चलते हैं अपन देखिए यह जो line है यह कलाती है 90 है यह कलाती है 0 2π 4π ऐसे है ठीक यह line कलाती है पाई 3π ओके यह जो line कलाती है 3π 2 3π 2 इस तरह से 0 2π 3π 2 2π 5 इस तरह से line आती है अपने पास सबना आगे clear यह अपने पास है तो यहां तक आने के बादेए चीज़ समझ लबाब अच्छे से से हैं यहां पर 2 जीज है । एक होती है Changer लाइन एक होती है यह होती है no Changer लाइन, no changer line, सब्स्राइब ये जो line कलाती है ये जो कलाती है ये जो कलाती है वो no changer line कलाती है, no changer का मतलब है अगर मैं pi के पास खड़ाऊ, तो pi प्लस करूँगा, pi मैनस करूँगा, तो sin, sin में रहेगा, cos, cos में रहेगा, 10, 10 में रहेगा, cod, cod में रहेगा लेकिन अगर मैं 90 पर खड़ा हूँ, 90 प्लस पर खड़ा हूँ, 90 मानस पर खड़ा हूँ 3, 5, 2 प्लस पर खड़ा हूँ, 3, 5, 2 मानस पर खड़ा हूँ decide कि कहां पर हम खड़े हैं उसके साब से हमें decide करना होता है ठीक है आप इसमें एक छोटी चीज हमें समझनी है जैसे sin 90 मैंने लिखा है तो आपको हमेशा क्या करना है आपको देखना है कि यह एंगल कौन से क्वारेंट में आ रहा है sin 90 मैंटी मैं से मैं कुछ कं कर रहा हूं और अगर 90 मैं से मैं कुछ कं कर रहा हूँ तो इफिनीटल्य फ्र्स क्वारेंट है कैसा है यह फ्र्स года है तो क्यूंकी यह चेंजर माने शीटा क्या बनेगा लॉट्व उट्व नैच अगर cos 90 plus theta लिखा होगा है, तो बटा 90 plus theta होगा है second quadrant, second quadrant के अंदर cos कैसा होता है, negative होता है, तो एक तो minus आएगा, और changer line पर इसलिए minus sin theta, minus sin theta, okay, एक basic सी बात थी, जो आपको पता होनी चीए, इसी तरीकी से हम सारे angles निकाल सकते हैं, कोई बोले 180 minus theta, हम बता सकते हैं, 180 minus theta मतलब second quadrant, second quadrant में आप देख लो, वो कैसा है, positive है कि negative है, उसके साब से हम decide कर सकते हैं, right, चलिए, अब हम चलते हैं, questions की तरफ, इसमें question लेते हैं, देखिए, technometry में एक बात हमेशा याद रखे, मैं हमेशा बोलता हूं बच्चों से, कि जब भी हम technometry question कर रहे हूं, हमेशा दो चीज़े, मतलब यार रख लो दिमाग में, set कर लो, ध्यान रखे, आप sin की power 4x, plus cos की power 4x, equals to, एक question लो, ये आपको हमेशा याद होना चीए, 1-2sin2x, cos2x, ये बच्चे को हमेशा याद होना चीए, sin की power 4, plus cos की power 4, हमेशा याद रखे है, 1-2sin2x, cos2x होता है, ठीक है, और इसी तरीके से, अगर आपको याद रखना है, sin की power 6, plus cos की power 6, ये क्या होगा, ये होगा, ये कर लो, दिमाग में set कर लो, कि जब भी मुझे किसी question में नजर आएगा, कि sine की power 4 plus cos की power 4 क्या होता है, तो हमेशा याद रखोगा, 1-2 sin square x cos square x होता है, और sine की power 6 plus cos की power 6 आएगा, तो हमेशा याद रखेंगे, 1-3 sin square x cos square x होता है, ठीक है, अब मुझे इस question को करना है, तो देखन हमें कैसे करूँगा, जैसे मेरे पास question आया, clear, question लिखाओ बटा 3, okay, देखो, sin 3 pi by 2 minus alpha, तो changing line पर है, changing line पर है, तो convert होगा, cos में, obvious ही बात है, और power 4 है, तो plus minus का कोई चक्कर नहीं है, ठीक है, तो 3 pi by 2 minus alpha होगा, cos की power, sin change होगा, cos में, और power 4 है, तो plus minus का कोई चक्कर नहीं है तो cos की power 4 alpha, इदर आ जाईए, अच्छा, 3 pi plus alpha, sin 3 pi plus alpha, no changing line पर है, अगर ये no changing line पर है, तो sin 3 pi plus theta क्या होगा, sin theta, sin 3 pi plus theta क्या होगा, sin theta होगा, plus और minus वो तो obvious ही बात है, लेकि power 4 है, इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक ना, power 4 है, इसलिए plus minus का कोई चक्कर नहीं है, okay इदर आ जाईए, minus का 2, आगे बढ़िए, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक इदर आ जाते हैं, जाएगा sin 90 plus alpha, sin 90 plus alpha क्या होगा, cos alpha, sin 90 plus alpha क्या होगा, cos alpha होगा, और power 6 है, तो क्या बन लिखेंगे इसको, cos की power 6 alpha, ठीक इदर आ जाईए, अच्छा, sin 5 plus alpha है, तो no changing line पर है, no changing line पर का मतलब कोई change नहीं होगा, और power 6 है, तो sin को देखो ही मतलब, power अगर even है, तो sin को देखने की गुजरत नहीं है, आगे समद में, clear है, तो यह question मैंने स्रफ इसलिए लिया है, एक basic problem है, बहुत छोटी सी problem है, सिर्फ आप कोई देखना है कि वह changing है कि नहीं है, आपने यहाँ changing line पर है, change हो गया, ठीक है, आपने देखा कि changing line पर है, change हो गया, plus minus का कोई चक्कर ही नहीं, क्योगी power सारी even है, तो आप यहाँ तक पहुंच गया, clear, इसके बाद मैंने आपको formula बोला है, हमेशा याद रखें, इस पर दो बार question आ चुक है, जही में के अंदर, यह धियान र sin square alpha और यहाँ लिखेंगे cos square alpha, आगे सन में, बस आपका answer आ चुक है, क्या answer आएगा, तो यहाँ आएगा, 3 minus 2, 1 आ गया, 3 minus 2, 1 आ गया, अच्छा, यह minus का 6 आ रहा है, यह plus का 6 आ रहा है, cancel हो जाएगा, ठीक है, minus का 6 और plus का 6 cancel हो जाएगा, तो answer will be 1, ओके, तो इस question का answer हम द sin x का graph, सबको आता है, सारे बच्चों का आता होगा, sin x का graph है, हमें सबको बता है, sin x की value कहां से कहां तक होती है, minus 1 से लेकर 1 तक होती है, इसकी maximum value 1 होती है, minimum value minus 1 होती है, सबको बता है, cos x की जो maximum value होती है, बटा 1 होती है, minimum value minus 1 होती है, सबको बता है, cos x का graph इस तरह बनता है चलिए 10x पर आजाएगे 10x की अगर मैं बात करूँ तो 10x में अगर आप देखेंगे 10x जो है यहाँ पर 0 है 10x की जो value है maximum कहान जारही गानजang जारही है infinity पर और minimum कहान जारही है minus infinity पर ठीक है तो minus infinity से plus infinity इसकी range की range, इसकी value कहां से कहां तक होगी? "- infinity से लेकर और plus infinity के बीच में होगी cortex की बात करते हैं, cot के बारे में अगर बात करेंगे, تو आपको दिख रहा होगा कि 0 प इसकी value कहां जारी है, infinity और πाई पे कहां जारी है, "- infinity", 0 पे इसकी value कहां जारी है, infinity और pi पे कहा जा रही बटा minus infinity तो इसकी range क्या हो गई इसकी range हो गई minus infinity से plus infinity इसकी range क्या होगी R okay अच्छा domain की अगर मैं बात करूं cortex का domain क्या होगा देखो maths में अगर आपको कभी भी cortex का domain याद नहीं रहे न तो cortex को लेख लो cos x upon sin x सब्सक्राइब आगया अगर कभी भी आपको quad का domain याद नहीं रहता तो क्या लिखेंगे cos x upon sin x domain क्या होता है domain denominator 0 नहीं होना चाहिए सीरीजी बात है sin x 0 नहीं होना चाहिए clear यानि x की value क्या नहीं होने चाहिए x की value n pi नहीं होने चाहिए सब्सक्राइब आगया तो बताओ domain कितना आएगा r minus n pi यह domain आगया आगया यह तरीका है domain निकालने का और कुछ भी नहीं है range आपको दिखी रही है ग्राफ से range का है अच्छा अब बात आती है से को set के graph की अगर मैं sac के graph की graph आइडे आपको दूँ ग्राफ की हम दें शहां जहां Comm जहां- जहां कर्वेक्सस कर रहा है ऑफ जटे कर रहा है लंसे कर्व कर रहा है उसके क्या कर रहेंगे जू पर ऐखर डवाला गट्रींख रूपर यह जो घ्राह देख prosper डवाड़ा ठीकिन आ यह जो ग्राफ आप देखने लिए गरक इसफेन है रलाव जैज को करना सब्लाइब हैं ऐसे बनातें सैख का ठीक है अगर आप देखोकर तो यह बेटा किसका ग्राफ था यहां पर तो और इसका अलटा करें सैख ठीक है जिल्क है सेक एक्स का राफ आपको दिख रहा होगा हमिशा वन लाइन के ऊपर है यह माइनस वन लाइन के नीचे है ठीक है सेक एक्स का राफ या तो वन लाइन के ऊपर है यह माइनस वन लाइन के नीचे यानि सेक एक्स की वेल्यू या तो वन या वन से ज्यादा होगी यह माइनस वन यह minus 1 से कम होगी, clear इस बात का ध्यान रखे, कल को आप से पूछा जाए, कि वह ता मेरे पास एक कुशन आया, 8 sec square theta minus 6 sec theta plus 1 equals to 0, 8 sec square theta minus 6 sec theta plus 1 equals to 0, आपने इसके factor कर लिए, 4 sec theta minus 1, ठीक है, और यहाँ अगा 2 sec theta minus 1 equals to 0, तो यहाँ से sec theta की जो value आएगी, वो आएगी 1 by 4, 1 by 2, ठीक है, यहाँ से sec theta की value कि इतनी आएगी, बटा 1 by 4, 1 by 2 आएगी, तो आप से पूछा गया, इसके number of solutions निकालो, तो हमारा answer होगा बटा, इसके solution होगे ही नहीं, क्योंकि sec theta की value कभी 1 by 4 हो नहीं सकती, sec theta की value कभी 1 by 2 हो न करते हैं, same चीज, cossack में है, cossack का graph बनाना, तो sign बनाओ, sign में आज़े, कटोडे, उपर उल्टे कर दो, उपर वाला कटोड़ा, उपर उल्टा कर दो, नीचे आला कटोड़ा, नीचे उल्टा कर दो, ठीक है, और उसी तरह से cossack की range भी आप देख सकते हैं, cossack की जो range है, वो क्या होगी 1 या 1 के आगे या minus 1 या minus 1 के नीचे ओके अब हम इस question की तरफ चलते हैं बहुत अच्छा question है sin x equals to x by 10 देखिए sin x equals to x by 10 हम कैसे plot करेंगे देखिए सबसे बहले आपने sin x का गराब बनाया इस sin x का गराब बना ले ठीक है समझ में आ गया अच्छे ये वाला point सबको पता है 0 है ये वाला point pi है ठीक है ये वाला point 2pi है ये वाला point 3pi है ठीक है ये वाला point 4pi है ओके ठीक है अच्छे ये वाला point कितना है बटा ये वाला point है minus pi ये वाला point कितना है ये वाला point है minus 2pi ठीक है ये वाला point कितना है माइनस 3π, ठीक है, यह वाला परण केतना है, माइनस का 4π, ठीक है, अब मुझे एक्चली क्या गरना है, साइनेक्स का ग्राफ मैंने बना लिया, और हम यह भी जानते हैं, कि यह कौन सी लाइन है, बटा 1 लाइन, कौन सी लाइन है, यह 1 लाइन है, यह y equals to 1 लाइन है, इसी तर यह कौन सी लाइन है, बटा, y equals to minus 1 लाइन, ठीक है, अचा, y equals to 1 लाइन बना लिया, हमने y equals to minus 1 लाइन बना लिया, अब हमें करना क्या है, अब हमें दूसरी लाइन बना लिया, ठीक है, अचा, यह तो हमने साइनेक्स का गराब बना लिया, अब हमें बनाना है, ठीक है, सब जानते हैं कि Y को बनाते समय उसको ध्यान ही नहीं रहता और मैक्सिम बच्चा इसको ऐसे लेकर जाएगा ठीक है वाई को इसे लेकर जाएगा लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कि जब हम सब्सक्राइब निकाल रहे हैं सब्सक्राइब है नियुक्त कि मैं तुर्णे कोई लिए चांसे कोई नहीं है तो सीरी जी बात है Sinex Request to X by 10 है, Sinex Request to X by 10 का solution दब तक आयागा जब दोनों एक साथ एक ही काउं में रहे हैं, एक अगर अगर चला गया दूसरी जगर अलग चला गया, तो फिर solution का कुई चांस नहीं है, तो आपको सबसे पहले सूचना है कि Sinex Request to X by 10 कब मिल सकते हैं, Sinex Request to X by 10 तब मिल सकते हैं, जब तक value Sinex की minus 1 से 1 है, तो X by 10 का graph जहाँ पर minus 1 से 1 के बीच में होगा, वहाँ तक तो मिल पाओगे, जैसे ही X by 10 की value 1 से ज़ादा हुई, या minus 1 से कम हुई, उसके मिलने का कोई चांस नहीं है, ध्यान रखना मैं repeat कर रहा हूँ, X by 10 की value जैसे ही 1 से ज़ादा हुई, या minus 1 से कम हुई, उसके मिलने का चांस नहीं है, तो आपको सिर्फ यह सोचना है कि minus 1 से 1 कब बनेगा, तो X by 10 की value का आएगी, X by 10 की value 1 आएगी 10 पर, किस पर आएगी 10 पर, 10 क्या होता भई, आप लोग जानते हैं कि 3 pi, pi कितना होता है, pi की approximate value होती है 3.14, तो यह 9.something है, तो 10 कहीं यहाँ पर होगा definitely, 10 कहीं यहाँ पर होगा, शौर, उसके बाहँ पर, उसके बाद इसका मिलने का कोई शांस नहीं है, तो maximum बच्चे, इसमें GDPR क्या करते हैं, maximum बच्च जब भी Y क्वस्ट्व, X〃10 मनाते हैं आपको इच्पेरियन्स पर, प्रफ्टा क्या करता है ऐसे बनागे छोड़ देता है तो दिमाग लगाना नहीं चाहता है अरे एक्सपेट 10 मनाना है तो पहले देखो कि कहां पर जाके उसकी यह एक्सपेट आपके सामने लिखा हुए आपके सामने लिखा हुए है अपने पूछा गए कि number of solution of the equation sin x equals to x square plus x plus 1 के solutions क्या होंगे हम वापिस graph बनाते हैं सबसे बहले हमने sin x का graph बनाया किसका graph बनाया sin x का ठीक है तो हमने sin x का graph बना लिया ओके अब मैं graph बनाऊंगा x square plus x plus 1 का ठीक देखिए हम जब quadratic पढ़ते हैं तो quadratic के अंदर हमें बताया जाता है कि y equals to ax square plus bx plus c जो है है ना इसका जो vertex होता है बिसिकली parabola को represent करता है और इसका जो vertex होता है वह होता है minus b by 2a minus d by 4a यह इसका vertex होता है clear तो देखिए सबसे पहली बात हमें पता होना चीकि y equals to ax square plus bx plus c एक parabola को represent करता है जिसका vertex minus b by 2a minus d by 4 यह होगा तो अगर मैं आप से बुलिए उसका vertex क्या होगा तो इसका vertex हम निकाल लेते हैं इसका vertex होगा minus b by 2a b by 2a ठीक है और minus d by 4 इसका d निकाल दीजेगा इसका d जो आ रहा minus 3 दिख रहा होगा आप लोगों को d कितना रहा है minus 3 तो minus 3 by 4 यह 3 by 4 आ जागा जागा है clear अब इसका graph plot कर लेता हूं तो मुझे इसका पता चल गया कि भी इसका vertex अब word parabola होगा और vertex में पता चल चुका है अब मैं इसका graph plot करता हूं है ना minus half कहीं यहाँ पर होगा minus half और 3 by 4 कहीं यहाँ पर होगा ठीक है तो minus half comma 3 by 4 graph आपका ऐसा चला गया अब word parabola सद्मा आगया अब आपको लोगों को लग रहा है sir आपको कैसे पता चला यह cut नहीं करेगा अरे भी 0 पर इसकी value देख 0 पर अगर तो इसकी value निकालेगा तो 0 पर इसकी value निकालेगा तो 0 पर इसकी value कितनी बटा 1 है तो 0 पर ही इसकी value 1 हो गई ठीक और उसके बाद यह 1 के आगे चला गया ठीक है ना 0 पर इसकी value 1 हो गई उसकी ग्राफ आगे चला गया तो इसको कहीं कटी नहीं करेगा तो यह graph इस तरह से बनेगा और इस तरह से बनेगा इसका मतलब भी दोनों graph एक दूसरे को कहीं भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे और जब दोनों graph एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे तो answer क्या आगा इसका answer आएगा no solution क्या आएगा no solution अगर किसी बच्चे के मन में यहां वाला पार्ट तो संग में आता है कि 0 पर इसकी value 1 है तो चलो इसके आगे चला गया तो इंटर section point possible नहीं है तो answer क्या आएगा answer is no solution answer is no solution ठीक है तो इस question का answer आएगा no solution कोई solution possible नहीं है ओके चली अब आगे बढ़ते हैं थैंक्यू प्यारे बच्चों आप सब का इस नहीं हो प्रेम हमें जिस तरीके से मिल ला है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया जैसे कि आप सब को पता है कि हम जी मेंस 2021 के लिए crash course अलड़ी ला चुके हैं जिस crash course को आप लोग देख र आपको टेस्ट मिलते रहें और अपना अच्छे से कर सकें ठीक है ओके देखिए यह फॉर्मले सब आपके सामने लिखे हुए है फॉर्मले आप याद कर लिजेगा सारे लोगों को फॉर्मले याद होंगे अब तक क्योंकि हम अब आवरसे बात है जही में का एक्जाम आने परसने लगता है वो यह वाला फॉर्मला है है ना इस पर स्टार लगा लिजेगा इचा वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मला इसको जरूर याद रखें आप लोग मैक्समुम बच्चेस कुशन गंद रचमतकार बचाते हैं किसी से पूछा जैना कि कॉस स्क्वाइर माइनस स कॉसम प्लस बी इकउटो होता है इस वयरी इंपर्ड़न फॉमला बाखी सारे फॉर्मला आप लोहों को रचवे रहते हैं लेकिन कॉस स्क्वाइर माने सारे अलोब इन का मेजर याद रखिए पर मेरी सेला है कि आप उन्हें COD का formula भी याद रखें, वैसे तो हम क्या है COD का कोई भी formula है, जैसे COD A plus B है, तो इसको 10 में convert करके भी कर सकते हैं, फिर भी अगर याद रखेंगे तो जाद अच्छा है, तो COD A plus B का formula होता है, COD A, COD B, है ना, COD A, COD B, अगर प्लस है, उपर प्लस है, तो यहाँ माइनस आएगा, ठीक है, और अगर नीचे, अधर माइनस है, तो उपर प्लस आएगा, ठीक है, उल्टा होगा, जस्ट अपोसिट चलेगा, clear, पर कि आपके सामने लिखा हुआ है, तो यह है COD A plus B का formula, याद रख लेंगे तो आपके लिए अच्छा है, ठीक, 10 A plus B plus C का formula क्या होता है, 10 A plus B plus C का formula आपके सामने लिखा हुआ है, है ना, मैं आपको दादू 10 A plus B plus C का formula क्या होता है, 10 A plus B plus C, ठीक है ना, इसका formula क्या होता है, तो इसका formula होता है, summation of 10A minus product of 10A, summation of 10A का मतलब 10A plus 10B plus 10C minus 10A 10B 10C upon 1 minus, summation of 10A 10B, summation of 10A 10B, ठीके न, this is the formula 10A plus B plus C का यह formula है, जो मैंने अभी आपको सिखाया, यह formula लिखा हुआ है आपके सामने, 10A plus 10B plus 10C, summation of 10A minus product of 10A upon 1 minus, summation of 10A 10B, this is the formula, यह formula है, 10A plus B plus C का, इसे याद रखेगा, चलिए, अब मैं question करता हूँ, इस पर हम question करेंगे, देखे, question कैसे कैसे करेंगे, जैसे मेरे पास यह question आया, अब मुझे question को करना है, तो कैसे करेंगे, देखे, यह question आपके सामने है, अच्छा, question आपके सामने लिखा हुआ है, question में लिखा हुआ है कि alpha and beta are the two real roots of this equation, उसने बोला है कि alpha and beta के roots है, okay, हमें यह दिख रहा है कि, जो equation आपके सामने लिखी हुए है, k plus 1, 10 square x, minus root 2, lambda 10x, ऐसा लिखा हुआ है, हमें equation लिख देता हूँ, equation लिखी हुई है, k plus 1, 10 square x, okay, minus root 2, lambda 10x, equal to, क्या लिखेंगे हैं, 1 minus k, ऐसा हमने लिख लिख लिए, ठीक है, लिख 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 लिए, k plus 1, 10 square x, minus root 2, lambda 10x, equals to 1 minus k, यह मुझे equation दे रखी है, ठीक, आप मुझे से बोल रहे हो कि इस equation की root L4 बीटा है, आपने क्या बोला, इस equation की root L4 बीटा है, तो आपने क्या कि एक काम करा, हमने 10x को T मान लिए, हमने 10x को T मान लिए, ओके, तो जैसे ही मैंने 10x को T माना, तो यह equation क्या बन गई, k plus 1, T square, ठीक है, minus root 2, lambda, into T, आपना तो यह आ गया, ओके, अब आप ध्यान दो, जो original equation थी, वो 10 square x में थी, है ना, उसके root थे alpha बीटा, है ना, इस equation के root क्या थे बटा, इस equation के root थे alpha और बीटा, अब चुकी equation T में है, और T किसके बड़ाबर है, 10x के बड़ाबर है, clear, तो आप बता इस equation के root क्या होंगे, इस equation के root होगे, बटा, 10 alpha और 10 बीटा, अगर किसी बच्चे कोई नहीं दिख रहा, तो बहुत बड़ी वाली बात है, मैं आप से ही कहूंगा, रहे, obvious से बात है, अगर alpha इसका root था, तो अगर मैं यहाँ पर alpha रखता, तो क्या आता 10 square alpha आता, आता गी नहीं आता 10 square alpha, अब यहाँ पर अगर 10 alpha इसका root है, तो भी 10 square alpha ह अगर इस equation के root 10 alpha और 10 beta है, तो क्या मैं sum of root दिख सकता हूं, दिख सकता हूं, 10 alpha plus 10 beta equals to, कितना हैगा, यहाँ रखेंगा, यहाँ रखेंगे, 10 alpha into 10 beta, बराबर कितना हैगा, k minus 1 upon k plus 1, यह मेरे पास आगया, शौर, यहाँ तक आगया, तो हमने क्या कर आगर, आप 10 alpha plus 10 beta की value लिख ली है, clear है, और हमने 10 alpha into 10 beta की value लिख ली है, अब आपने मुझे दिया है question में, 10 square alpha plus beta 50 के बराबर है, 10 square alpha plus beta किसके बराबर है, 50 के, ओके, त देख सकते है, 10 alpha plus beta बराबर होता है, 10 alpha plus 10 beta upon 1 minus 10 alpha into 10 beta, okay, शनना आगया, पर 10 alpha plus beta हम सब समझते हैं, क्या होता है, 10 alpha plus beta होता है, 10 alpha plus 10 beta upon 1 minus 10 alpha 10 beta, okay, अब इनकी value रखना चालो करते है, आपने इसकी value रखी है, इसकी value है, रूट 2 lambda upon k plus 1, इसकी value कितनी है, रूट 2 lambda upon k plus 1, ठीक, तो इसकी रिए रखूँगा, रूट 2 lambda upon k plus 1, ठीक है, नीच आ जाएगे, 1 minus, अच्छा, 10 alpha into 10 beta की value रखूँगा, तो 10 alpha into 10 beta कितनी है, k minus 1 upon k plus 1, k minus 1 upon k plus 1, आगे संद में, clear है, तो यहाँ से मेरे पास आएगा बटा, root 2 lambda upon, आप LCM ले लेंगे, LCM लेंगे, तो k plus 1 minus k minus 1, तो 2 आजाएगा, यह बचेगा, यानि इसकी value बचेगी, lambda by root 2, यह मेरे पास आएगा 10 alpha plus beta, यह मेरे पास आएगा 10 alpha plus beta, आगया, अचा, अब आप question पे जाएगे, question में क्या लिखा है, देखिए, question में उसने बोला है कि 10 square alpha plus beta की value 50 है, question में उसने बोला है कि 10 square alpha plus beta की value 50 है clear question में क्या बोला उसने 10 square alpha plus beta की value 50 है right तो आगे बढ़ते हैं तो यह 10 alpha plus beta की value इसका square कर लेते हैं तो जब हम इसका square करेंगे तो यहाएगा 10 square alpha plus beta equal to यहाएगा lambda square by 2 आगे है और 10 square alpha plus beta की value 50 है कितनी है 50 तो इसके लिए 50 रखेंगे 50 into 2 equals to lambda square तो lambda की value आएगी plus minus 10 ठीक है lambda के लिए कितनी आएगी plus minus 10 अच्छा options पर जाते हैं तो minus की तो उसने बात ही नहीं करी plus की बात करी तो obvious ही बात है हम lambda के लेंगे answer is 10 कितना answer आएगा इसका answer is 10 okay चलें अब इस question पर जलते हैं हम लोग next question मेरे पास है question लिखा हुआ बटा sin square a minus sin square b यह लिखा हुआ है अभी just मैंने आपको बताया कि sin square a minus sin square b क्या होता है sin a plus b into sin a minus b sin a plus b into sin a minus b ठीक है तो l मैंने लिखा okay तो l क्या लिखूंगा मैं लिखूंगा sin a plus b sin a plus b sin a plus b ठीक है तो sin a minus b ठीक है तो sin a minus b ठीक है तो sin a minus b सब्सक्राइब क्या है clear आपने क्या करा simple sin a plus b into sin a minus b का formula लगा लिए जो formula हमने अभी देखा था right इस formula को हमने यहाँ पर apply कर दिया okay अब उसके बाद आती है बाद यहाँ पर आने के बाद यह जो expression है यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा sin okay यह चीज़ बन जाएगी pi by 16 plus pi by 8 मिला कर 3 pi by 16 3 pi by 16 ठीक है यह चीज़ बन गई clear इतर आजाएगी यह चीज़ बन जाएगी sin sin अगर इसको आपन सॉल करेंगे तो यह बनेगा बटा minus pi by 16 sure यह आजाएगा clear यहां तक आने के बाद देखिए एक formula जो भी आपको बताया नहीं किया है वैसे आपको पता हूँ आप विससी बात है अम जाई में की तियारी कर रहे हैं तो एक formula होता है 2 sin a sin b ठीक है यह formula में आपको दायता हूँ कहां पर आएगा हम एक formula पढ़ेंगे 2 sin sin b right देखिए यह formula है हमारे पास देखिए 2 sin sin b का अगर में बात करो तो 2 sin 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 b का formula होता है cos a-b-cos a-b It's a very important formula. 2 sin a sin b होता है cos a minus b minus cos a plus b, right? अब मैं इस formula को यहाँ पर लगा के दिखाता हूँ, देखिए, जब मैं इस formula को यहाँ पर लगाऊंगा, है ना, तो यहाँ तक आ निगात मैंने क्या किया? इसको मैंने 2 से multiply करा और 2 से divide कर दिया, ठीक है ना? 2 से multiply करा और 2 से divide कर दिया, clear minus को बहार रखेंगे हम, तो minus आपको तो मैंने बहार रखा, ठीक है ना? cos a minus b minus cos a plus b, cos a plus b, सबना आगया, clear है? यहाँ तक आगया, आपने 2 से multiply divided कर रहा, यह 2 sin b, 2 sin b क्या होगा? cos a minus b minus cos a plus b, right? cos a plus b, right? तो यहाँ तक आगया, यहाँ तक आने का आगया, minus 1 by 2, clear? तो यह आगया 3 pi by 16 minus pi by 16, 2 pi by 16, 2 pi by 16, 2 pi by 16 का मतलब होगे, cos, यह आगया, cos pi by 8, okay? अचा, यह बनेगा 3 pi by 16 plus pi by 16, 4 pi by 16, 4 pi by 16 का मतलब होगे, pi by 4, और pi by 4 का मतलब होगे, minus 1 by root 2, ठीक है? अगर इस minus 1 by 2 को मै अधर लेकर जाओं, तो मेरा यह वाला पार्ट का आंसर आगा, बटा, 1 by 2 root 2 minus, ठीक है? 1 by 2 और cos, यह आगा, pi by 8, यह मेरा आंसर आ रहा है, ठीक है? अब आप इस आंसर को चेक करिए, क्या कोई आंसर मैच कर रहा है, L के साब से, अगर हम देखें, तो इसका आंसर यह मैच नहीं कर रहा, clear? अब हम चलेंगे M वाले पार्ट पर, चलिए आएगे M वाले पार्ट पर चलते हैं, ठीक है? देखें, जब मैं M वाले पार्ट पर जाओंगा, तो M वाले पार्ट पर क्या होगा? आप इस पार्ट को देखें, कौन सा फामला है यह? Cos square A minus sin square B, कौन सा फामल समना आगया? clear? यह हम लिखा हुआ है, cos square pi by 16 minus sin square pi by 8, cos square A minus sin square B लिखा हुआ है, अचा, cos square A minus sin square B क्या होगा? यह होगा, cos A plus B, cos A minus B, cos A minus B, समना आगया, simple, ठीक है? cos square A minus sin square B का फामला होगा, cos A plus B into cos A minus B, यहां तक आगया, अचा, यह वाला, यह portion क्या बन जाएगा, बटा? यह बन जाएगा आपका 3 pi by 16, इसमें को दिक्कत है ही नहीं किसी तरह की, इधर आजाएगे, इस वाले portion पर जाएगे, तो यह कितना बनेगा? यह बनेगा, cos pi by 16, श 2 से divide कर दिया, और 2 से multiply कर दिया, इसको हमने 2 से multiply, 2 से divide कर दिया, कर दिया नहीं तक, अचा, यहां तक आने का देखिए, वापिस हमें formula की जोरत पड़ेगी, formula है 2 cos A cos B, कौन सा formula है? 2 cos A cos B, इधर आ जाते हैं, देखिए, 2 cos A cos B का formula आपके सामने है, यह ता, ठीक, तो क्या formula 2 cos A cos B का, 2 cos A cos B होता है, cos A plus B, plus cos A minus B, ठीक है, 2 cos A cos B क्या होगा, cos A plus B, plus cos A minus B, clear? तो यहां पर मैं formula लगाऊंगा, तो मैं क्या लिखूंगा, बेटा, half, लिखूंगा ही, यह लिखूंगा, 2 cos A plus B, cos A plus B, this plus this, 4 pi by 16, cos A plus B, ठीक है, plus cos, plus cos A minus B, A minus B, यहने 2 pi by 16, सब्ना आगया, तो 2 cos A cos B क्या होगा, cos A plus B, 4 pi by 16, cos A minus B, यह आगया, यहां तक आने क्या बनेगा, half, ठीक है, यह pi by 4 है, तो 1 by root 2 plus, यह कितना बनेगा, बेटा, cos pi by 8, आगये संब्ने, तो यह 1 by root 2 होगा, plus cos pi by 8 होगा, इसको 2 से मल्टिप्लाइ कर दीजे, तो answer आएगा, 1 by 2 root 2 आएगा, plus, यह आएगा, 1 by 2 और यह आएगा, cos pi by 8, ठीक है, तो इसका answer होगा, बेटा, यह, है न, इसको check कर लेते हैं, options में है कि नहीं है, 1 by 2 root 2 plus 1 by 2 cos pi by 8, ठीक है, यह, 1 by 2 root 2 plus 1 by 2 cos pi by 8, तो इसका answer क्या होगा, बेटा, एपार्ट इसका answer होगा, clear, अच्छा question है, बढ़िया है, आपको इसको, इसमाने आपको एक formula की practice होती है, cos square minus sin square, b के formula की, आप चलते हैं, next question की तरफ, okay, चली, अब next question पर चलते हैं, है न, ध्याँ रखिए, जितने भी questions में करा रहा हूँ, आप सबको पहले वो try करने है, try करने के बाद फिर आपको मेरा solution देखना alpha, okay, देखिए, आप हमेशा याद रखिए, 1 plus cos, लफड़ा equals to होता है, 2 cos square, लफड़ा by 2, यहमेशा याद रखिए, ठीक है, आप क्या याद रखेंगे, कि 1 plus cos, लफड़ा बराबर होगा, 2 cos square, लफड़ा by 2, whatever the angle, whatever the लफड़ा is here, यहाँ पर हमेशा लफड़ा by 2 आएगा, clear, ठीक, तो जैसे मैंने यहाँ लिखा है, 1 plus cos 2 alpha, तो 1 plus cos 2 लफड़ा क्या हो जाएगा, देखिए, यह लिखा होगा, root 2 sin alpha upon, ठीक है, यहाँ लिखा हो है, 1 plus cos लफड़ा, 1 plus cos लफड़ा क्या होगा, 2 cos square लफड़ा by 2, तो यह बनेगा, under root में, 2 cos square लफड़ा by 2, 2 alpha का under by 2, ग cancel हो जाएगा, root 2 root 2 cancel होगा, तो क्या आएगा, यह आएगा, sin alpha, ठीक है, यह आएगा, cos alpha, और एक्वल टो आएगा, 1 by 7, ठीक है, तो 10 alpha की value, 1 by 7 आएगी, ठीक है, 10 alpha की value, 1 by 7 आएगी, सबने आगे, सबको clear, तो यह आजाएगा, 10 alpha की value, 1 by 7 आएगी, शौर, अच्छा, अब बढ़ते हैं, यहां तो आएगा, हम चलते हैं, दूसरे पार्ट पर, देखें, दूसरे वाला पार्ट क्या है, यहां लिखा है, 1 minus cos 2 beta, तो यहां पर एक नए चीज हम ध्यान रखें, हम क्या याद रखें है, 1 minus cos, लफडा, बराबर होगा, 2 sin square, लफडा by 2, 2 sin square, लफडा by 2 whatever the लफडा उसका आदा करतो, यह हमेशा याद रखो, मैं कह रहा हूँ, इतना important है, मैं तो technometry किया, मैं तो integration बगर है, questions में करता था, हमेशा याद रखता था, यह 1 plus cos लफडा, 2 cos square, लफडा by 2, 1 minus cos लफडा, 2 sin square, लफडा by 2, यह हमेशा याद होने चीज है, clear, तो जैसे मैं इस question पर जाओंगा, देखिए, यहाँ पर क्या लफडा है, 1 minus cos लफडा लफडा क्या लखेंगे, 1 minus cos लफडा क्या लखेंगे, 2 sin square, लफडा by 2, what is the लफडा, लफडा is 2 बीटा, by 2, बीटा हो गया, divide by कितना करेंगे, divide by 2 ही अंदर है, equal to आएगा, 1 by root 10, equal to कितना आएगा बटा, equal to आजाएगा मेरे पास, equal to मेरे पास आएगा, 1 by root 10, ठीक है, यह मेरे पास आगया, शौर यहाँ तक आगया, अच्छा, यहाँ तक आने किवाद क्या होगा, 2, 2 cancel हो जाएगा, अच्छा, यहाँ पर है न, mod लगना चाहिए था, क्योंकि sin square बीटा क anti की बीच में है, तो mod लगाने की ज़राथ नहीं है, तो sin beta की value कितनी आगई, sin beta की value आगई, 1 by root 10, ठीक है, sin beta की value कितनी आगई, 1 by root 10, clear, यह वाला पार्ट तो उसने दे रखा था, अब हम question में करना क्या चाहते है, हमसे question में पुछा गया 10 alpha plus 2 beta की value क्या होगी, question यह पुछा लगाऊंगा, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा 10 alpha plus 10 2 beta, 10 alpha plus 10 2 beta आएगा, तो 10 2 beta निकालने के लिए, मुझे 10 beta निकालना पड़ेगा, तो first of all sin beta मेरे पास है, तो मैंने यहाँ से triangle बनाया, ठीक है, यहाँ से मैंने triangle बनाया, यह 1 है, ठीक है, यह root 10 है, और यह 2 beta यह हो गया, 3, सबना आगया, clear, तो sin beta की value मुझे दे रखी थी, तो यहाँ से 10 beta की जो value है, मेरे पास आचुकी है, that is equals to 1 by 3, 10 beta के लिए कुतनी आगया, 1 by 3, clear, तो 10 beta आचुका है, 10 alpha आचुका है, अब मुझे यह वाला portion निकालना है, ओके, देखे, मैं क्या करने वाला हू तो मुझे calculate क्या करना है, मुझे calculate करना है, 10 alpha plus 2 beta, यह तो calculate करना है, 10 alpha plus 2 beta calculate करना है, और 10 alpha plus 2 beta का formula क्या होगा, 10 alpha plus 10 2 beta, okay, 1 minus 10 alpha और 10 2 beta, तो 10 alpha plus 10 2 beta upon 1 minus 10 alpha, 10 2 beta, okay, अब मुझे 10 2 beta निकालना है, बस, 10 alpha तो मेरे पास है, और 10 2 beta निकालने के लिए हम formula यूज़ करेंगे, तो 10 2 beta equals 2 होगा, 2 10 beta, 2 10 beta upon 1 minus 10 square beta, तो 10 beta upon 1 minus 10 square beta, तो 10 beta upon 1 minus 10 square beta, अब आपके बस 10 beta की value है, तो अगर मैं पीछे जाओ हो, तो 10 beta की value हमने निकाली थी 1 by 3, कितने निकाली थी 1 by 3, ठीक है, तो 10 beta की value कितनी है, बाटा, 1 by 3, तो यहाँ पा 10 beta की जागे हम रखेंगे, 1 by 3, तो 2 into 1 by 3 upon 1 minus 1 by 9, clear, तो यहाएगा, बाटा, 2 by 3 upon, यहाएगा, 8 by 9, clear, तो मेरे खाल से, यहाँ से value आगी, बाटा, 3 by 4, clear, तो 10 beta की जो value हा रही है, 10 2 beta की value हा रही है, 10 2 beta की value हा रही है, 3 by 4, आप कर सकते हैं, आपको दिक्कत नहीं है, 10 alpha मेरे पास है, yes, 10 2 beta मेरे पास है, सारी values मेरे पास है, 10 alpha की value कितनी है बटा 10 alpha की value 1 by 7 10 alpha की value कितनी है 1 by 7 ठीक है न तो यह आ गया 1 by 7 plus इसकी value कितनी है 3 by 4 ठीक है यह कितना है 1 minus 1 by 7 into 3 by 4 clear यहाँ पर आप LCM ले लिजे जब आप LCM लेंगे तो कितना आएगा भी ठीक है तो यहाँ आएगा 4 plus 21 ठीक है ना ओके संदमा लिए लिए आपको आता ही है यह आगा 25 clear आपका answer आगया 1 clear इस question का answer कि आएगा इस question का answer आएगा 1 okay संदमा आ गया इंटीर टाइप का question था इंटीर का question अगर आता है तो इस तरह का question आपके अगर आप इसको दोबारा देखना चाहिए एक बड़ा आपको महिंट देता हूं मैंने आपको बताया वान प्लस स्कॉस लफडा यहां लखे नगा तो मॉड लगता है लेकिन चुकी बीटा 0 से 90 में है तो मॉड लगाने कि ज़रत नहीं है इसे sin beta निकाला, sin beta है हमने triangle से 10 beta निकाला, 10 beta आते ही, हमें चाहिए था 10 2 beta, तो 10 2 beta हमने इस formula से निकाल दिया, और 10 2 beta आने के बाद हमें यह calculate करना था, तो हमने यह calculate करना था, उसकी वेले कितनी आ रही है, 1, अब हम चलते हैं next part पर इसके, है ना, देखें next part पर चलते हैं, पापिस आपके सामने formula लेखे हुए next part के अंदर, sin c plus sin d क्या होगा, sin c minus sin d क्या होगा, यह formula आप देख लीजे, formula आपको याद करने हैं, है ना, कैसे आए, अब उसमें हम time खराब नहीं कर सकते हैं, हमें सर्फ यह याद होना चाहिए कि sin c plus sin d क्या होगा, sin c minus sin d क्या होगा, cos c plus cos d क्या होगा, cos c minus cos d क्या होगा, यह formula आपको रेटर कोई रहना चाहिए, sin c plus sin d क्या होगा, 2 sin c plus d by 2 cos c minus d वी रहना, तो यह आपको याद होने चाहिए, ठीक है, आगे बढ़िए, इसी तरह से सारे formula हैं, इस पर से दो formula में already use कर चुका हूँ, यह दोनो formula में already use कर चुका हूँ, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, sin 2a, cos 2a, यह सब formula ऐसे हैं, जो मैं आपको बुला ना, यह हमेशा आपको याद होने चीए हैं, अब बात करते हैं, question पर, question कैसे करेंगे, important है कि हमें questions कैसे करने हैं, ओके, यह formula आप आराम से देख लीजिए, formula हमेशा याद होने चीए, अब यह time नहीं है, कि हम इनके derivations पर जा करेंगे, आपको पर लिखाओ, value of this, this, plus this, this, यह आप से पूछा गया, अब इधर भी cos है, उधर भी cos है, cos का कोई match ही नहीं है, हम क्या करेंगे, हम तो first गए, इधर भी cos, उधर भी cos है, तो हमारे पस कोई match नहीं है, तो हमने क्या करा, हमने सुचा है काम करते हैं, अगर यह 3 pi by 8 है, और यह cos में है, इसको छेड़ने के बजाए में इसको छेड़ लेता हूँ, जाधा अच्छा है, clear, तो क्या मैं 3 pi by 8 को, क्या मैं cos 3 pi by 8 को, क्या मैं cos 3 pi by 8 को, cos 90 minus pi by 8 लिख लूँ, पिसी दी सी बात है, आप सोचो न, किया मुझे pi by 8 नेजर आ रहा है, मुझे pi by 8 नेजर आ तो मैं सूचा है, pi by 8 नो बजल जाया, तो मेरे लिए जाधा असान होगा, तो मैंने क्या 3 pi by 8 को, cos 90 minus pi by 8 लिख लूँ, बिल्कु लिख लेता हूँ, और cos 90 minus theta क्या होगा, cos 90 minus theta होगा, sin theta, ठीक है न, cos 91 theta क्या होगा, sin theta, clear, तो आप बता, question क्या बन गया, cos cube pi by 8, ठीक है, ये बन गया, sin qi by 8, ठीक है, और ये बन गया, sin 3 pi by 8 जो है वापस, ये धियान रखेगा, ये जो sin 3 pi by 8 लिखा है, उसको भी मैं इसी तरह से लिखूँगा, ठीक है, तो जब sin 3 pi by 8 को लिखूँगा, तो क्या लिखूँगा? तो sin 3 pi by 8 को मैं लिखूंगा, sin 90 minus pi by 8, यानि क्या लिखूंगा, cos pi by 8, ऐसा हम लिख लेंगे, ठीक ना, ऐसा हम लिख लेंगे, clear है, x 3 pi by 8 को लिख सकता हूं, sin 90 minus pi by 8, sin 90 minus pi by 8 को लिख सकता हूं, cos pi by 8, clear है, तो मैं क्या करता हूं, इस expression को हटा कर है, इस expression को लिख लेंगे, क्या लिख लेंगे, एस को लिख लेंगे हम, cos by by 8, तो यहां तक की गणित आपको समझ माने चीए आसान नहीं है ऐसे questions पीपर में click नहीं करते करना क्या है बच्चे सुसते करें क्या सबसे बढ़ी बास सूचो आप same angle में convert कर लो हमने इसको भी pyvide में convert कर लिया उसको भी हमने pyvide में convert कर लिया अब यह question बहुत आसान है अब हम क्या करेंगे इसमें से cos pyvide common लेलो ठीक है इसमें से sin pyvide common लेलो बच्चे का कितना आपका सबसे बच्चे का कितना आपका सबसे बच्चे का इसकी value क्या है इसकी value 1 है ठीक है तो यह आगे आप ता यहां तक आने का इसको 2 से multiply डिवाइड करें किस से multiply करिए 2 से multiply और divide करेंगे कर देंगे आप लोग जैसे आप इसको 2 से multiply डिवाइड करेंगे तो यह expression बन गया 2 sin a cos a क्या बनेगा 2 sin a cos a और 2 sin a cos जो साइब 2 sin a cos a sin 2a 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 कितना answer आप इसका इसका answer आएगा 1 by 2 root 2 क्या answer आएगा 1 by 2 root 2 d आैसका ठीक आगया इस question से हमने क्या सीका हम start कैसे करेंगे हम सबसे बहुत सोचेंगे हमें ये सूचना है कि यार यहाँ पाइबाइट था यहाँ पाइबाइट था तो मैंने कोशिच करी कि यार इसको सिंगल एंगल में कनवर्ड कर लेता हूँ तो मैंने दोनों को सिंगल एंगल में कनवर्ड किया यानि 3 pi bed को मैंने pi bed बनाया, तो कैसे बनाया, सरस हमने बना लिया, सरस हमने बना लिया, ठीक है, बस के बाद normal question बन जाएगा, आपका answer आ जाएगा, राइट, चलिए, अब आगे बढ़ते हैं, next question पर आईए, है ना, next question लिखा हुआ है कि अगर a plus b की value 225 degree है, तो इसकी value क्या होगी, छलिए, अगर आप इस question को धंक से देखे हैं, तो हम बईशको 10 से भी कर सकता हूँ, मैं चाहों तो इसको 10 से भी कर सकता हूँ, अगर आपको 10 से करना है, तो मैं 10 से बता देता हूँ, जकि मुझ से आपने इसकी value बोची है, तो मैंने क्या है, एन सब को 10 में convert कर लिया, तो जब मैं इसको 10 में convert करूँगा तो यह expression बन जाएगा 1 upon 1 plus 10A ठीक है और यह बन जाएगा 1 plus 10B आपने इसको cod को 10 में convert कर लिया तो इसको 1 by 10 A लिख दिया इसको 1 by 10 B लिख दिया आपने यह कर लिया यह आजाएगा क्लियर यहां तक आने के बाद क्या करेंगे यहां तक आने के बाद यह बन जाएगा 1 plus 10 A plus 10 B plus 10 A 10 B यहां जाएगा क्लियर यहां तक आगया यह नॉमल बच्चा पहुंच जाएगा इसमें कोई rocket science नहीं आपने सिर्फ पर cot A cot B को 10 A 10 में convert किया तो यहां तक आगे यहां तक आने के बाद क्या करेंगे यहां तक आने का अब आपको इस वाले पार्ट पर जाना है ठीक है तो आपने दोह तर्फ 10 अप्लाई कर दिया दोह तर्फ मैं 10 अप्लाई करूँगा तो 10 A plus 10 B okay 1 minus 1 minus 10 A 10 B equal to हाँ बही कितना आएगा 10 225 डिगरी 10 225 डिगरी कितना होता बही 180 प्लस 45 और 10 180 प्लस 45 10 45 10 45 1 होगा clear इसको आप cross multiply करेंगे ठीक है इसको आप cross multiply करेंगे क्रॉस मिल्टिप्लाई करने के बाद यह वाला जो portion minus में धर ले आईएगा ठीक है तो मैं लिख देता हूं आपके इसको क्रॉस मिल्टिप्लाई करेंगे क्रॉस मिल्टिप्लाई कर," इसके बाद ले करेंगे तो यह 1 आ गया है। आया की नहीं आप आपको क्या चाहिए। आपके सामने लिखा हुआ आपको इसकी वैल्यु चाहिए तो आपको यह मिल चुका है referenceiele इसकी वैल्यू मिल चुकी है कितनी इसकी वैल्यू है इसको अच्छे से देख लीजिए कैसे करना है बहुत ही भड़िया कोशन है ठीक है और इसके ट्रिक बनागे रखिए आपको दिख जाएगा अगर आपने ऐसा कोशन एक तो अगली बर आपको जाद रहेगा, इस तरहे questions को deal कैसे करना होता है, देखो, इस तरहे questions आपको हमेशा दिखेंगे, इसमें deal कैसे करना होगा, यहाँ 6 है, यहाँ 15 है, तो इसमें से office ही बात है, 5 और 15 बनाना पड़ेगा, कित बनाना पड़ेगा, 5 और 15, okay, हमेशा जब भी इसा question दिखे, तो यहाँ पर देखो, यह से पंदरा है, तो यहाँ 5 होना चाहिए, बनाना इसको multiple में हो, इस तरह से चीज़ें डिजाइन करनी होते है, ठीक है, तो पहले क्या लिखेंगे, देखो, cos 6x, as it is, रहेगा, okay, इसमें plus क्या करेंगे, cos 4x, यह आपने ने कर लिया कर लिया, cos 6x plus cos 4x, ठीक है, अब बचा कितना, 5 cos 4x बचेगा, 5 cos 4x बचा, 5 cos 4x बचा, 5 cos 4x बचा, 5 cos 4x बचा, अब उधर 10 भी तो है, उधर 10 भी है, तो 10 के साथ मुझे 10 बनाना पड़ेगा, तो 5 cos 4x है, तो यहाँ पर मैं इसका 5 ही लिपाऊंगा, 5 cos 4x के लिया, 5 cos 2x लि 5 cos 4x के साथ मैंने 5 cos 2x लिया, बचे 10 cos 2x, और 10 cos 2x के साथ मैंने 10 लिया, ठीक है, 10 cos 2x के साथ मैंने 10 लिया, ओकी, अपॉन वाले पार्ट को मैं बिल्कुल नहीं छेड़ने वाला हूँ, अपॉन वाला पार्ट as it is रहेगा, उसके साथ मैं कुछ भी नहीं करूंगा, दिहा दिमाग में साथ कर लो, कुछ भी नहीं करने वाला हूँ, ठीक है, हमने as it is लिख लिया, यहां तक आने बाद आप चीजें सोच लेते हैं, अब यहां पर आएगा cos c plus cos d, cos c plus cos d, ठीक है, बाप पे चलते है, cos c plus cos d की तरफ, तो cos c plus cos d का formula हमने देखा था, right, क्या था cos c plus cos d क का formula है, बेटा, 2 cos c plus d by 2, cos c minus d by 2, मैं अब को ओता हूँ, trigonometry में concept तो ही, लेकिन सबसे बाद में इता है, अगर आपको formula याद नहीं है, तो definitely अब सफर करने वाले हो, पता चला, यार, मुझे दिख रहा है, cos c plus cos d लगेगा, पर याद ही नहीं आ रहा है, cos c plus cos d क्या है, तो ह cos c plus d by 2, cos c minus d by 2, ठीकिए ना, 2 cos c plus d by 2, cos c minus 2, इता रहाजी, 5 common लेदे है, 5 common लेते है, यह बनेगा, cos 4x plus cos 2x, क्या बनेगा, cos 4x plus cos 2x, वापिς cos c plus cos ले लगाई ये, तो यहाँ पर अगर मैं cos c plus cos ली लगाऊंगा तो यह आएगा 2 cos c plus d by 2 cos c minus d by 2 plus 10 common ले लिजे यहां से आप 10 common ले लिजे 10 common ले लिए 10 common ले लिए 10 common लेती क्या बनेगा 1 plus cos 2x क्या बनेगा 1 plus cos 2x मैंने अभी बताया था 1 plus cos लफड़ा ग्या होता है 1 plus cos लफड़ा होता है 2 cos square लफड़ा by 2 तो 2 cos square x ध्यान रखना मैंने अभी तक पॉन वाले पार्ट को बिल्कुल भी नहीं छेडा है as it is मैं उपर वाले पार्ट पर फोकस कर रहा हूँ मैंने cos 6x के लिए 1 cos 4x लिया फिर मैंने 5 cos 4x के लिए 5 cos 2x लिया यहाँ पर मैंने cos c plus cos d लगाया 5 common लेकर cos c plus cos d लगाया यहाँ पर 10 common लेकर 1 plus cos लफड़ा लगाया यहाँ तक आने कवाद इस पूरे पार में आपको दिख रहा होगा एक तो 2 common आ रहा है एक cos x common आ ठीक है और 2 cos x common आने कवाद क्या बचेगा बटा cos 5x बचेगा plus क्या बचेगा है ना एक बचेगा 5 cos 3x बचेगा plus यहाँ पर बचेगा बटा 10 cos x ठीक है अप़ाँ को आप धंग से देखेंगे धंग से अगर आप अपण वाले expression को देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा बिल्कुँ सेम लिखा हुआ है अपण में क्या लिखा हुआ है cos 5x लिखा हुआ है plus 5 cos 3x लिखा हुआ है plus ठीक है 10 cos x लिखा हुआ है ठीक एंसर हो जाएगा clear तो बताएए आपका answer कितना आएगा बटा आपका answer आएगा 2 cos x आपका answer आएगा 2 cos x correct ठीक है तो इस question को ज़रूर देखेंगे तो very good question answer is 2 cos x अब हम चलते हैं next question की तरफ ठीक है यहाँ पर एक formula मुझे बताना है तो next question की तरफ चलते हैं देखिए trigonometry में एक formula होता है वो होता है sin a sin a आगे आता है sin 60 minus a ठीक है और यहाँ आता है sin 60 plus a GOT it ंचलते है clear तो sin a sin 60 minus a sin 60 plus a यह formula होता है बता 1 by 4 sin 3 one by 4 sin 3 है यह formula होता है 1 by 4 sin 3 यह consistency sin a sin 60 plus हैhon 60 minus यह होता है 1 by 4 sin 3 ठीक है इसी द्रह से कॉस में होता है Cos a Cos 60 minus a Cos 60 plus a वो formula होता है 1 by 4 Cos 3 ठीक है ना तो यह 1 by 4 sin 3 है वो 1 by 4 cos 3 होता है और 10 का जो formula होता है इसमें सिर्फ 10 3 आता है अब इदर देखो आप अच्छे से देखना है इस expression को अगर आप इसको देखें है यह क्या लिखा हुआ है यह A है बिल्कुल ठीक है सर यह क्या लिखा हुआ है यह 60 minus A लिखा हुआ है 8 ठीक है न प्लस 8 यह जो expression आपके सामने लिखा हुआ sin A sin 60 minus A sin 60 plus A sin A sin 60 minus A sin 60 plus A that becomes 1 by 4 sin 3 1 by 4 sin 3 तो इस expression को लिखूँँगा बेटा 1 by 4 sin 3 sin 3 का मतलब होग है sin 30 degree sin 30 degree ठीक है divide by कितना आएगा sin square 80 divide by sin square 80 degree यहां तक आगय है आचा यहां तक आने का तो हम आगे बढ़ते हैं देखी क्या होगा हम लोग समझते हैं कि sin 30 कितना होता है 1 by 2 sin 30 कितना होता है 1 by 2 तो यह cancel हो गया यह 1 बचेगा हो गया ठीक है अब आप सोचो मैं जो चीज आपको 2-3 questions में बता रहा हूँ स्कवाइर लफड़ा बाइ 2 यह लिए 10 दिग्री तो 1 plus cos क्या हogi 2 cos 2 स्कवाइर लफड़ा बइ 2 और sin 80 जो है sin 80 डिग्री जो है अगर मैं 80 को लिख दूँ 90 minus 10 90 minus 10 90 minus 10 sin 90 minus 10 cos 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 Smart cos square 10 answer will be 2 ठीक है, इस question का answer आएगा 2, answer will be 2, हम चलते हैं next question की तरफ, okay, next question बढ़ाईए, है ना, देखिए next question कैसे का रहते हैं, इस तरह का question आता है, आपको बता तूँ पहले से ही, जैसे मैंने लिखा cos square a, pattern समझ लो, cos square a, plus cos square b, है ना, इस तरह का question आएगा, बीच में plus b, हो सकता और minus b, कुछ भी हो, plus और minus कुछ भी हो सकता है, यहां लिखाऊगा, cos a, cos b, clear, क्लियर, इस type का question आएगा, क्या लिखाऊगा आएगा, पर cos square a, plus cos square b, भी लिखाऊगा, हाना किए cos square a plus cos square b का कोई formula ही नहीं है लेकिन हमने formula बोला था cos square a minus sin square b मैंने बोला था बहुत important है cos square a minus sin square b right तो आप एक काम को रोबटाई sin square b को लिखना 1 minus sin square b और आराम से आप formula लगा सकते हैं cos square a minus sin square b का formula लगा और मस्त हो जाओ खतम पैटर समना आगे क्या करना है जब भी मेरे पास इस type का question आएगा 2 से multiply डिवाइड करो इस वाले में formula लगेगा और cos square a plus cos square b हो तो किसी a cos square को जरूर नहीं कि आप cos square b को पकड़ो आप cos square a को convert कर लो 1 minus sin square a में किसी a को convert करना है क्लियर तो इस question में में क्या करूँगा देखिए cos square 10 लिखा हुआ है बिल्कु लिखा हुआ सर ये लिजे cos square 10 degree लिखा हुआ है लिखा है ना अब मैं इस cos square को convert कर लेता हूँ 1 minus sin square में तो मैं इसको लिख लिया 1 minus sin square 50 degree कोई problem नहीं है सर और बचा हो जो portion इसको किस से multiply और डिवाइड करेंगे इसको 2 से multiply और डिवाइड करेंगे किस से multiply डिवाइड करेंगे इसको 2 से हम multiply और डिवाइड करेंगे ठीक है इसको हम 2 से multiply और डिवाइड करेंगे शौर यहां तक आ जाएगा clear है हमने इसको 2 से multiply और divide कर लिया आगे है, यहाँ तक आने के बाद देखिए 1 तो अपने पास है, 1 अपनी जिन्दिगी में है अब क्या करेंगे, cos square a minus sin square b clear, cos square a minus sin square b, cos square a minus sin square b क्या होगा, cos a plus b cos ठीक है, a minus b आराम से, को दिक्कत नहीं cos square a minus sin square b लगा लिए, मेरे पास यह आगे, ज़र आजाईए यहाँ पर मुझे formula याद होना चाहिए, किसका 2 cos a cos b का, किसका formula याद होना चाहिए 2 cos a cos b का, 2 cos a cos b क्या होता है cos a plus b plus cos a minus b सबना आगया, यह मैंने formula लगा दिया clear, यहाँ तक आने बाद देख लेते हैं, कुछ cancel हो रहा है कि नहीं हो रहा तो मैं आपको बता दूँए, यहाँ से आपको दिख रहा होगा साफ साफ, कि हमें कुछ cancel होता होगा नजर आ रहा है, शौर मैं बताता हूँ कैसे देखिए, cos 60 के value half cos 40 है यह तो half हो गया तो यह बनेगा half cos 40 बनाएगा, ठीक है, यह चीज बनेगी minus half cos 40 तो यह बन गया half cos 40 यह बन गया minus half cos 40 यह बटा, यह part cancel हो गया हो गया, अब बचा गया, अब मेरे पास बचेगा 1, ठीक है, मेरे पास बचेगा minus half, ठीक है और cost 60 दुनिया में पता है cost 60 half होता है तो answer कितना है अगा ऊंसर है 3 x 4, answer is 3 x 4, clear तो फस्कुर्षन का answer हो का 3 x 4, clear प्यारे बच्चों, इस जिन बच्चों को अगर लग रहा है कि वो offline कोटा में चाहते हैं उनके लिए हम एक बहुत ही प्यारा कोर्स लेकर कर आ रहे हैं जिसका नाम है रैपिड कोर्स इसके थुरू हम बेसिकली टार्गेट करेंगे जैई में वाले कोर्स का उसका भी लिंक हम दिस्क्रिप्शन पर दे रहे हैं आप उस पर जाकर के क्लिक करके उसमें शerson करा लेुड अब नेक्सक्रिपर चलते हैं मों लोग देखिए नेक्स्करिषे इन वी सेम Azim धी एह 60 प्लस ही हो गया, clear, simple दा कोशन है, वापे सब यह हमने ज़स किया ही था, ठीक है, तो यह A है, यह 60 मैंनस है और यह 60 प्लस है, right, तो यहाँ पर हम फॉर्मला लगाएंगे, okay, तो जब फॉर्मला लगाएंगे तो देखो यह वाला पार्ट, है ना, यह वाला पार्ट, और यह हमें पता है, यह हाफ होता है, तो यह वाला पार्ट क्या बन जाएगा, 1 by 4, sin 3a, 1 by 4, sin 3a, यह नहीं, sin 30, clear, संदना आगे है, तो बटा A, 60 मैंनस है और 60 प्लस है, 1 by 4, sin 3a, अभी जस हमने किया ही था, sin 30 के वल्यों कितनी होती हाफ, sin 30 के वल्यों कितनी होती हाफ, ठीक है, क ठीक ठाक है, मतला कोई rocket science नहीं है, आप सो इसमें पूछा कि 10 to alpha की value क्या होगी, 10 to alpha की value पूछी है, अब आपको क्या दे रखा है, आपको दे रखा है, cos alpha plus beta, और कह दे रखा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाओ, सूचो यार, alpha minus beta दे रखा है, बिल्कुल ठीक ह आपको यह भी दे रखा है, alpha plus beta दे रखा है, तो सोचो इसमें कुछ लिंक है क्या, हमने सोचो इस दोनों में link क्या है, अगर इन दोनों में link यह है, कि अगर मैं alpha plus beta में, अगर alpha minus beta एड़ करता हूँ, तो 2 alpha आएगा, तो 10 to alpha को मैं लिख सकता हूँ, ठीक है, क्या लिख सकता हूँ, 10 alpha plus beta plus alpha minus beta, तो 10 to alpha को मैं लिख सकता हूँ, 10 alpha plus beta plus alpha minus beta, लिख लिया, तो यह क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा, 10 alpha plus beta plus 10 alpha minus beta, ठीक है, नीचे कितना हैगा, नीचे आएगा, 1 plus, 1 minus, नीचे कितना हैगा, 1 minus, ठीक है, 10 alpha plus beta, इंटू 10 alpha minus beta, गया जाएगा, क्लियर, आपने formula लगा लिए, अब आपको करना क्या है, पर सिंपल सा काम था, वह सबसे बहले सोचना था, 10 to alpha को क्या लिख सकते हैं, 10 to alpha को लिख सकते हैं, फिर हमने 10 a plus भी जरुत है, किसकी, एक 10 alpha plus beta की, और एक 10 alpha minus beta की, क्लियर, अब आपको triangle पता है, ज़िक कॉस alpha plus beta आपने मुझे दे रखा है, तो triangle बनाओंगा, मैं, प्लेट आपने मुझे दे रखा है ठीक है तो कॉस अलफा प्लस प्लस बीटा आपने मुझे दे रखा है तो यहां से मैं लिखसागता हूं कॉस अलफा ब्लस बीटा की वैल्यों निकाल लेता हूं which is equals to 4 by 3 which is equals to 4 by 3 सब्सक्राइब इसी तरह किसे अगर मैं sin alpha minus beta पर जाओ तो sin alpha minus beta जो दे रखा है 5 by 13 है, clear? sin alpha minus beta कितना दे रखा है बटा 5 by 13, यानि 5 और 13, तो ये 12 आ गया आ गया, ठीक है? sin alpha minus beta की value 5 by 13 है sin alpha minus beta की value 5 by 13 है तो 10 alpha minus beta की जो value कितना आ गया बटा? 5 by 12 clear? सबना आ गया? तो ultimately मुझे देखे 10 alpha plus beta मिल गया yes, मुझे 10 alpha minus beta मिल गया दोनों की value उठा के रख देते हैं 4 by 3 plus 5 by 12 divided by 1 minus 4 by 3 into 5 by 12 clear? इसको calculate कर लेंगे and calculate करने के बाद जो answer आएगा 63 by 16, कितना answer आएगा इसका? 63 by 16, calculation part आपका है वो आप कर लीजिएगा important step है 10 to alpha को मैंने कैसे लिखा 10 to alpha को हमने कैसे लिखा यह important step है, ओके? हम चलते हैं next question की तरफ ओके next part पर आते हैं, देखिए sin and pi sin and pi, आपको पताएगे sin pi, sin 2 pi, sin 3 pi, sin 4 pi sin 5 pi, सब 0 होते हैं, ठीक न? पाई के अगर आप integral multiple पर जाएंगे sin हमिशा 0 होगा, है न? sin and pi हमिशा 0 होगा, ठीक है? और अगर आप pi के integral multiple पर n cos में जाएंगे, तो cos में दो value होती है cos pi, minus 1, cos 2 pi, plus 1 cos 3 pi, minus 1 अगर pi का odd multiple है तो value minus 1 आएगी, pi का even multiple है तो value plus 1 आएगी, ठीक है? और 10 and pi हमिशा 0 होगा, तो यह हमें आता है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, sin 15 अगर किसी को निकालना है, यह सब याद होने चीए, sin 15 कभी भूल जाए, तो हम कैसे निकाल सकते हैं sin 15 निकाल सकते हैं, 45 minus 30 करकर sin 15 अगर में निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? 45 minus 30 करके, इसी तरह से हम cos 15 निकाल सकते हैं, ठीक है? इस तरह हम 10 15, 10 15 निकालने की ज़रूद क्या है? sin 15 पता है, cos 15 पता है, तो divide कर दीजे, 10 15 आजाएगा, clear? सबसे important चीज है यह वाली बात यह याद होना चीए, हर बच्चे को sin 18 degree और cos 36 degree हमेशा बच्चे को याद हो sin 18 की value कम है, है न? sin 18 की value कम होगी, root 5 minus 1 by 4 और cos 36 की value वो ज़्यादा होगी, root 5 plus 1 by 4, है न? कभी भी confusion होगी, किसमे minus आएगा और किसमे plus आएगा sin 18 की value कम होगी, तो root 5 minus 1 आएगा by 4 और cos 36 ज़्यादा होगा, तो root 5 plus 1 by 4 हैगा, यह ज़रूर याद कर लें, it's very very important, ठीक है? यह सारे बच्चे ज़रूर याद कर लें, it's very very important sin 18 की value क्या है और cos 18 की value क्या है? चलिए, इस पर हम एक question ले रहे हैं ठीक, question स्राट करते हैं, question मेरे पास यह है, है न? अब 4 से एंगल में हम खिलने वाले नहीं है, यह तो obvious ही बात है, पर 4 एंगल में मैं कैसी खिलूँगा, तो मुझे 2 एंगल में खिलना होता है, 4 में मैं खिल नहीं सकता, तो मैंने क्या क्या कि clear ? तब देखो क्या बनेगा , यह जो चीज है न, cos pi minus theta fact पाई divided between one minus cos theta ठीक, cos pi minus theta नहीं क्या बने गए ? awhile very minus by cos minus भाई ते साथ ठीक यह अ गया, तो यह बनेगा 1 minus Cos और यह बनेगा 1- Cos स्स्वार्व ? स् Св द्खی प्राम कास इन्टाइए मेहान च्म्राजण श impeachment काय वर्यक्याशी स्वार्वच बड़ा थीठा थीच वर्यक्र काचि पन ना सब्सक्वार्व च्म्राजण स्वार्वच सिर्व थीठ ऐसे बन गया end to 1 participating काची रिटा हो गया sin square theta आगे संद में और आपको बता दूं कि यहाँ पर clearly दिख रहा है कि यह जो एंगा लेना वो 18 degree है कितना है बटा 18 degree है तो sin 18 degree की value में पता थी root 5 minus 1 by 4 ठीक है यहां वाले पार्ट पर आते हैं तो यह एंगर पता है कि लिखा हुआ है यह हो गया 18 to 3 54 degree लिखा हुआ है और sin 54 बोलो या cos 36 बोलो एक ही बात है राइट तो यहां पर मैं लिख देता हूँ तो sin square 54 बोलो या cos square 36 बोलो एक ही बात है और cos 36 की value मैंने आपको जस्ट याद कराई थी root 5 plus 1 by 4 इसका whole square इसका whole square ठीक है इसका square इसका square इसका square इसका square जाएगा और simple expression बन गया a minus b into a plus b a square minus b square a square minus b square divided by 16 का whole square तो answer कितना हैगा 1 by 16 कितना answer आएगा 1 by 16 sure answer will be 1 by 16 चलते conditional identities पर है conditional identities अपने पास हैं which is true for all values of all angles of triangle है अगर अगर आप बात करेंगे conditional identities वो हैं जो कि triangle के हर angle को satisfy करती है और इसमें बहुत सारी है बहुत सारी है लेकिन आपको था हमने केवल वही ली है जो exam से पूछी जाती है यह maximum questions में आती है जैसे sin 2a plus sin 2b plus sin 2 थी है यह हमेशा यादर को आप sin 2a plus sin 2b plus sin 2c कितना होगा बटा 4 times of sin a sin b sin से clear तो submission of sin 2 किसका राबर होगा submission of sin 2 पराबर होगा 4 times of product of sin clear इसी तरह से submission of sin a क्या होगा submission of sin a क्या होगा तो यह होगा 4 times of cos a by 2 cos b by 2 cos c by 2 तो यह आपको याद करने हैं इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हाँ पर यह जरूर है कि triangle के हर angle को satisfy करेगी आप कोई भी तीन angles लेजिएगा तीन एंगल सबकर आप लेंगे तो हमेशा यह satisfy करेंगी ठीक है तो मेरी recommendation है कि इसको सारे बच्चे याद कर लें इसको सारे बच्चे याद कर लें उसको सारे बच्चे जरूर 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 याद कर लेंगे तीन आप हमेशा याद रखें sin 2a plus sin 2b plus sin 2c sin a plus sin b plus sin c cos a plus cos b plus cos a यह आपको हमेशा याद होने चाहिए tips पर चाहिए आप कहीं भी जाएंगे हम मिशा इसकी ज़ुरूत पड़ेगी, टिक्नोमेट्री में, आप जैसे मैं सुटी का कुशन करते हैं, मैं तो कहता हूँ, बहुत सारी जगे हम जाते हैं, तो वहाँ पर निकी डिरेक्ट यूज आजाता है, नहीं तो महनत करो, डराइफ करो, तो डराइफ करने की ज़रूत नहीं है, याद रखिए कि इसका यह फॉर्मला यह है, राइट, अच्छा, इसके अलावा देखू, मैं आपको उताता हूँ, एक चीज मैं आपको बता जेता हूँ लगया, यहाँ पर, देखिए, आप याद रखिए, बता जेता हूँ मैं कैसे आया, जैसे मैंने लिखा 10A प्लस B प्लस C, मैंने क्या लिखा 10A प्लस B प्लस C लिखा, ठीक है, तो 10A प्लस B प्लस C का फॉर्मला क्या होता है, 10A प्लस B प्लस C का फॉर्मला होता है, शमिशन आफ 10A, minus product of 10A upon 1 minus summation of 10A 10B सबना आ गया तो 10A plus V plus C का formula होता है summation of 10A minus product of 10A upon 1 minus 10A 10B summation यह formula होता है अब इस formula है हम छोड़े छोड़े formula drive कर सकते हैं कैसे जैसे माल लो मैं triangle की बात करता हूं तो हम जानते हैं कि triangle के अंदर A plus V plus C क्या होता है भई triangle के अंदर A plus V plus C pi होता है हम जानते ही अच्छे से ठीक है तो triangle के अंदर A plus V plus C क्या होगा pi अगर A plus V plus C pi है तो 10 pi 0 हो जाएगा 10 pi 0 होगा तो 0 equals to मेरे पास क्या आएगा भई 0 equals to आएगा summation of 10A minus product of 10A ठीक है na summation of 10A minus product of 10A तो यहां से क्या मिल गया मुझे मिल गया मुझे submission of 10A equals to product of 10A clear तो triangle ABC के लिए important result है कि submission of 10A equals to product of 10A होता है ठीक है na submission of 10A equals to product of 10A होता है यह लिखा हुआ है है na okay start लगा और रटलो submission of 10A equals to product of 10A होना चाहिए अगर हम triangle ABC की बात करते है right अच्छा अगर इसी formula को अगर मैं लिखता किसके लिए by 2 के लिए किसके लिए लिखता by 2 के लिए ठीक तो यह formula आपके सामने लिखा हुआ है है na okay अगर मैं यहां पर यह लिखा हुआ a plus b plus c right okay जैसे अगर मैंने लिखा हुआ a plus b plus c equals to pi लिखा हुआ है ऐसे लिखा हुआ है हमने क्या करा इसको 2 से डिवाइड कर दिया a by 2 plus b by 2 plus c by 2 equals to मैंने लिखा pi by 2 ऐसे मैंने लिख लिए okay अब मैंने दुना तरफ 10 अप्लाई करा क्या अप्लाई करा 10 जब मैं 10 अप्लाई करूँगा यहां पर आएगा summation of 10 a by 2 यहां पर आएगा product of 10 a by 2 ठीक है नीचे कितना आएगा नीचे आएगा 1 minus summation of 10 a by 2 10 b by 2 ठीक है अच्छा बरावर में कितना आएगा परावर में आएगा 10 90 10 90 हो गया 1 by 0 ठीक है 10 90 क्या हो गया 1 by 0 ठीक है तो यहां से जब आप cross multiply करेंगे तो यहां से collection निकल कर आएगा summation of 10 a by 2 10 b by 2 बरावर 1 summation of 10 a by 2 10 b by 2 बरावर 1 ठीक है तो result यहां पर लिखा हुआ है summation of 10 a by 2 10 b by 2 यह result लिखा हुआ है यह वही result है मैंने a b c use किया उसने alpha beta gamma अच्छा सॉरी यहां पर आ जाईए तो summation of 10 a by 2 summation of मैंने लिखा है summation of 10 a by 2 10 b by 2 1 होगा तो यह लिखा हुआ है 10 a by 2 10 b by 2 10 c by 2 10 c by 2 10 c by 2 10 by 2 1 होगा clear यह भी आप याद रखें काम के हैं जो हैं जो काम के हैं उसे याद रखना ही पड़ेगा summation of 10 a equals to pi of 10 a summation of 10 a by 2 10 b by 2 1 होगा ठीक है इसरसे 4 यह कुलम आकर 4 है clear यह धियान रखेगा यह 4 है हमारे पास तो इसे याद रखेंगे आब यह थी बात questions कैसे करेंगे चलिए कुश् sizz की तरफ चलते हैं देखें यह question आपके सामने लिखा हूँ है question में क्या लिखा हूँ उसने कि एल्फा प्लस बीटा प्लस गामा अगर 2 pi के बराबर है alpha प्लस बीटा प्लस गामा किसके बराबर है 2 pi के बराबर है उसने बोला कि alpha प्लस beta प्लस gamma अगर 2 pi के बराबर है तो इन 4 में से कौनस option सही है तो हमने start किया question करना कैसे करेंगे देखिए अगर आप 4 options देखें तो 4 options में alpha by 2 beta by 2 gamma by 2 यानि सब में half of आ रहा है तो मैंने क्या किया भई मैंने लिखा alpha plus beta plus gamma किसके बराबर है 2 pi के उसे डिवाइड कर दीजिए तो alpha by 2 plus beta by 2 plus gamma by 2 equals to pi आ गया आगया आपने दों तरफ 10 अप्लाई करा दों तरफ क्या अप्लाई करा 10 जब दों तरफ आपने 10 अप्लाई करा तो यहाँ पर आएगा बिटा summation of 10 alpha by 2 यहाँ पर आएगा product of 10 alpha by 2 ठीक है नीचे आएगा 1 minus summation of 10 alpha by 2 10 beta by 2 ठीक है अच्छा बराबर में 10 लगाँगा तो 10 pi कितना आएगा 0 clear simple तो मेरे पास यह था बिल्कुल ठीक था हमें y2 चीए था हमने y2 किया हमने जों तरफ 10 लगा दिया तो यह आएगा summation of 10 alpha by 2 minus product of 10 alpha by 2 यह आजाएगा बराबर में 10 by 0 होगे बस cross multiply करीए तो इस expression को आप cross multiply कर दीजिये ठीक है तो आपको क्या मिलेगा यहाँ से मिलेगा summation of 10 alpha by 2 equals to अगा product of 10 alpha by 2 ठीक है? तो इसका answer क्या होगा बटा, इसका answer होगा A, clear? तो A will be the answer. हम चलते है range of technometric expressions पर, किस पर चलते है range of technometric expressions, technometric expressions की range कैसे निकालेंगे? देखो, अगर मेरे से कोई पूछे कि sin theta की range क्या है, तो मैं पता है कि sin theta की range होती है, वो minus 1 से 1 होती है, कोई मुझसे बूचे, sin square theta की range क्या होगी? तो sin square theta की range होगी 0 से 1. सबना आगया? तो sin theta की value होती है, वो minus 1 से 1 तक होती है, sin square theta की value जो होती है, वो 0 से 1 तक होती है, cos theta की value minus 1 से 1 तक होती है, cos square theta की value 0 से 1 होती है, यह हमें आता है. ठीक है लेकिन अगर आप कुछ से पूछेंगे कि a cos theta plus b cent theta की value क्या होगी a cos theta plus minus b cent theta a cos theta plus minus b cent theta धिहान रखना यह formula जो मैं बता रहा हूँ यह तब लगाएं जब दोनों angle same हो अगर यह दोनों angle same है यह वाला angle हो यह वाला angle same है तो हम इसकी direct value बता सकते हैं इसकी minimum value क्या होगी यह maximum क्या होगी तो इसकी minimum value होगी बता minus under root a square plus b square से लेकर और plus under root a square plus b square तक ठीक है यह इसकी value है clear अगर आपको इसकी range निकालने है तो range होगी minus under root a square plus b square से लेकर plus under root a square plus b square तक तो यह इसकी minimum value है और यह इसकी maximum value है ठीक है इस formula को लगाने से पहले ध्यान रखें कि इसकी जो range हम निकालेंगे उस समय ध्यान रखें दोनों angle cm होने चाहिए अगर angle differ होंगे तो formula will bit differ पर उसके लिए फिर हमें दूसरे फंडे लगाने पड़ते हैं उसके भी फिलाल हमें जरूरत नहीं है पर फिलाल हम इतना याद रखें कि अगर कभी भी हमारे पास यह question आता है कि अगर a cos theta plus minus b cent theta की value क्या होगी तो हम बोलेंगे minus android a square plus b square जे लेकर plus android a square plus b square तब होगी क्लियर अच्छा इस question पर जाने से पहले है ना इस question पर जाने से पहले मैं आपको चीज़ें बता दूं कुछ देखो एक बहुत famous example में लेता हूँ जैसे one upon sin x plus cos x की range निकालनी है मुझे सबसे पहले आपने क्या किया भी आपने sin x plus cos x की range निकाल ली तो इस वाले पार्ट की range में निकाल सकता हूँ इस वाले पार्ट की range में निकाल सकता हूँ इसकी range होगी minus root 2 से plus root 2 कि सारे बच्चे निकाल लेंगे कोई दिक्कत नहीं है इसमें आगे ना इस वाले पार्ट की range निकल जाएगी कौन से formula से minus under root a square plus b square से लेकर plus under root a square plus b star तो इसकी range आ गई है आगे जब बच्चे से पूछा गया इसकी range क्या होगी तो बच्चे टिक करके आते हैं maximum बच्चे टिक करके आते हैं minus 1 by root 2 से plus 1 by root 2 तो मैं जो concept बता रहा हूं उसको ध्यान रखना गलत है ऐसा बिलकुल भी ना करें ध्यान रखना मैं फिर बोल रहा हूं अगर कोई बच्चे ऐसा करता है तो बिलकुल गलत ठीक है और इसको लिखेंगे union 0 plus से root 2 that's a very very important concept तो 1 upon sin x plus cos x था तो sin x plus cos x की range मुझे रटी हुई है minus root 2 से root 2 correct लेकिन 1 upon में है अरे 1 upon में तो 0 भी तो आएगा 0 exact आ नहीं सकता तो यहाँ 0 minus आएगा और यहाँ 0 plus आएगा ठीक है अब देखो कैसे लिखूँगा मैं अच्छे इस देखना भी कैसे लिखूँगा 1 upon 0 minus minus infinity 1 upon minus root 2 minus 1 by root 2 union ठीक है ठीक है अच्छा 1 upon 0 plus infinity और 1 upon root 2 तो 1 upon root 2 और यहाएगा 1 upon 0 plus 1 upon 0 plus क्या होगा infinity आगे संने तो 1 upon 0 minus minus infinity minus 1 by root 2 union 1 upon 0 plus होगा plus infinity 1 by root 2 तो इस question का answer यह होगा ठीक है maximum बच्छे इस question का answer मैं आपको honestly बता रहा हूँ maximum बच्छे इस question का answer यह टिक कर गयाते हैं बिलकुल गलत है 1 upon sin x plus cos x की range जब भी पूछी जाए तो आपका answer होगा बटा ही यह वाला clear चले अब मैं चलता हूँ इस question पर जो आपके सामने लिखा हुआ है question लिखा हुआ है cos की power 4 theta plus sin की power 4 theta plus lambda equals 0 has a real solution for theta then lambda किस interval में लाई करेगा clear question हमारा है कि lambda किस interval में लाई करेगा तो हम चेक करते हैं कैसे करेंगे question क्या है question हमारे पास है cos की power 4 theta plus sin की power 4 theta plus lambda equals to 0 यह मेरा question है को दिक्कत नहीं है हमने lambda लिखा lambda क्या लिखेंगे बटा lambda लिख लेंगे minus c4 plus s4 okay c4 plus s4 मैंने आपको रटाया था क्या होता अब यह इसको लिख सकते हैं 1 minus 2s square c square यह रटाया मैंने आपको यहां लखें c6 plus s6 रटाया और c4 plus s4 रटाया और रटाया वहां होना चाहिए तो c4 plus s4 लिख लिख लिए मैंने यह आगया clear यहां तक आने को आद एक छोटा सा काम और करना पड़ेगा हमें वो भी कर लेते हैं है ना minus इस expression को मैंने 2 से divide किया और 2 से ही multiply कर दिया इस expression को 2 से divide किया और 2 से ही multiply कर दिया जब 2 से multiply कर दिया तो बनेगा 4s square c square क्या बनेगा 4s²c² यानि बनेगा sin²2x, सबना आ गया, इस expression को मैंने 2 से multiply divided किया, 2 से multiply divided करूँगा, तो 1 by 2 और यह बनेगा 4s²c² sin²2x, बनेगा sin²2x, ठीक है, बस काम खतम, यह बन जाएगा मेरे पास, यह बन जाएगा मेरे पास, 1 by 2 sin²2x-1, शौर, यह बनेगा, ठीक है, मुझे पता है, sin²x हो, चाहिए sin²2x हो, हमें सब की range पता है, तो यहां से लिख सकते हैं, lambda equals to 1 by 2, यह बनेगा 0 से 1, और यह बनेगा minus 1, ठीक है, sin² की वल्यों कहां से कहां तो को रती है, पता, 0 से 1, तो sin² की वल्यों 0 से 1 लिख लिए आपने, तो यह आएगा 0 से 1, यह कितना आएगा, 0 से 1 और यह आएगा minus 1, ठीक है, तो answer कितना आएगा, answer आएगा, minus 1 से minus 1, answer कितना आएगा, minus 1 से minus 1, clear, question कैसे feel किया, पहला ऐसे लिखा, इसको अधर ले गाए, इसकी value आपको मैंने बोली थी, यह याद रखें, इसको हमने 2 से multiply, divide किया, तो sin² 2x बन गया, sin² 2 theta बन गया, sin² 2 theta बन गया, okay, बन गया sin² 2 theta, और sin² 2 theta की value मैं पता है, 0 से 1 होती है, हमने इसको 0 से 1 लिखा, इसको multiply करा, 0 से half minus 1, तो 0 minus 1 minus 1, और half minus 1 minus half, ठीक है, तो इसकी range आगी, minus 1 से minus half, यह lambda की value है, तो lambda की value कहां से कहां तक आएगी बटा, minus 1 से minus half, B answer इसका, क्या answer है, B, और हम चलते हैं next question पर, तेखो next question किया लिखा हुआ है, उसने बोला, A sin square X plus B, है ना, A sin square X plus B lie in this interval, यह बोला आपने, आपने क्या बोला, पर A sin square X plus B की जो value है, value वो minus 2 से 8 की बीच में, कोई दिक्कत नहीं है, हमें क्या करना है, हमें इसकी range निकालनी है, अच्छा sin square X कहां से कहां तक होता है, देखो, लिखो, sin square X कहां से कहां तक होगा, sin square X होगा 0 से 1, ठीक है, plus कहां लिखेंगे, plus B, तो यह कितना आ गया, बटा, A into 0, 0 ही आ गया, A, और यह क्या बनेगा, plus B, ठीक है, यह बनेगा, B से लेकर, A plus B, बनेगा, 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 परिक्कत नहीं है, यह जो value आपको दे रखिए na, बटा, यह value कहां से कहां, minus 2 से लेकर 8 तक, कहां से कहां तक है, minus 2 से लेकर 8 तक, ठीक है, भै यह तो कहरा है वह आपसे, इस expression की range ये है, तो आपने इस expression की range लिख लए, और इस expression की range आपने लिख ली और क्या दे रखी है यह दे रखी है minus 2 और 8 तो काम खतम अब compare कर लो बताई यह B कितना हो गया तो बटा B आगया minus 2 और A plus B कितना आगया A plus B आगया बटा 8 चलना आगया तो B आगया minus 2 और A plus B कितना आगया बटा 8 तो B की जगे minus 2 रख दो तो A आगया 10 A 10 है B minus 2 है A पता है B पता है तो हम A minus B लिख सकते हैं and the answer is answer is 12 answer is 12 अचा बच्छो next part पर हम चलते है हमारा जो next part है वो है sine and cosine series मुझे लगता है कि यह part बहुत important पर question आ सकता है ठीक है धिहान रखेगा हम यह part कभ यूज़ करेंगे देखो यहाँ sine alpha लिखा हुआ है यह alpha plus beta लिखा हुआ यह alpha plus 2 beta लिखा हुआ है तो अगर आप angles का difference देखेंगे तो beta है ठीक है अगर आप angles का difference देखेंगे तो beta है यहाँ पर angles का difference beta है यहाँ पर angles का difference बीटा है यानि इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि angles are in AP ठीक है तो जब भी आपको sine की series में या cosine की series में angles अगर AP में मिले हैं तो हम यह formula directly use कर सकते हैं and the formula is what the formula is sine ठीक है formula क्या गया था sine, sine की series में sine, number of terms, number of terms, अगर number of terms n है तो n, sine, number of terms into difference of angle by 2, तो हम आगे, sine, number of terms into difference of angle by 2, नीचे क्या आएगा, sine, difference of angle by 2, sine, difference of angle by 2 और sine, यह आएगा, first angle plus last angle by 2, first angle plus last angle by 2, सबने आगे, फंडा क्या है, फंडा ध्यान रखीएगा, sine है ना, मैंने क्या बोला, sine, number of terms into difference of angle by 2, sine, difference of angle by 2, sine, first angle plus last angle by 2, यह आपका फंडा है, और जब कॉसाइन सीरीज पर जाएगे, तो कॉसाइन सीरीज के अंदर क्या होगा, बटा, कॉसाइन सीरीज के अंदर यह वाला पार तो सेमी रहेगा, इस वाले पार्ट में कोई rocket science नहीं मचानी है, आपको, यह वाला पार्ट सेमी रहेगा, बस यहाँ पर sign की जाएगा, क्या जाएगा, बटा, कॉस, क्लियर, तो मैंने यही लिखा हुआ है, यह direct formula आप याद रखें, और इस पर हम questions करते हैं, चले, देखिए question हमारे पास आया, यह question आपको दिख रहा है, हमें इसकी value निकालने है, सबसे पहले आप angles लेखिए, pi upon 2n plus 1, 3 pi upon 2n plus 1, 5 pi upon 2n plus 1, ठीक है, तो pi upon 2n plus 1, 3 pi upon 2n plus 1, 5 pi upon 2n plus 1, यहनी angle किसमें है, ap में है, अगर angle ap में है, तो हम formula लगाएंगे, क्या लिखेंगे, sine number of terms n, ठीक है, into difference of angle, difference of angle कितना होगे बटा, इसमें से इसको subscribe करोगे, तो 2 pi upon 2n plus 1, 2 pi upon 2n plus 1, ठीक है, यही आएगा, divide by 2, है न, okay, sine number of terms into difference of angle by 2, नीचे कितना आएगा, sine difference of angle by 2, मैंने direct लिख दिया है, sine difference of angle by 2, यहाँ पर क्या आएगा, cos है, cos, okay, cos, लेखे, first term कितनी आ रही है, 1, फिर 3, फिर 5, तो nth term क्या आएगी, 2n-1, clear, अगर आपन first term लेने है, 1, second term लेने है, 3, third term लेने है, 5, तो nv term क्या आएगी, 2n-1, तो हम क्या लिखेंगे, first term, first term, first angle, plus last angle, divide by 2, divide by 2, आगे सब को सब्सक्राइब में मैंने क्या किया, ठीक है, सब्सक्राइब आगे formula, तो sine number of terms into difference of angle by 2, sine difference of angle by 2 कर दिया, और यहाँ पर लिखा, cos, first term, first angle plus last angle, divide by 2, शौर, अब यहाँ तक आएगे, को solve कर लेते हैं, तो यहाँ से आपको दिख रहा होगा, यह लिखा हुआ है, साइन, है न, यह लिखा हुआ है, n pi, upon 2n-1, और यहाँ पर लिखा हुआ है, sin, pi upon 2n-1, ऐसा लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या लिखा है, cos, square कर लेते हैं, आपन लोग, अच्छा, 2n-1 तो सेम हो गया, 2n-1 सेम हो गया, pi से pi cancel हो जाएगा, तो क्या बनेगा यह, यह बनेगा, cos, जो मैं देख पा रहा हूँ, pi से minus pi cancel, 2n-pi divided by 2 करेंगे, तो n-pi है न, n-pi divided by 2n-1, इसको दिकत, नहीं, इसको 2 से multiply, divide कर दीजे, कर दिया, आपने 2 से multiply, divide, ठीक है, अच्छा, 2 से multiply, divide करते ही, एक्सपेशन बनेगा, 2 sin a, cos a, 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 क्या होगा, sin 2 a, sin 2 a, sin 2 a, 2n-pi upon 2n-1, divide by, नीचे कितना बनेगा, 2 sin pi upon 2n plus 1, सबना आगे सबको, ठीक है, तो 2 से हमने multiply, divide किया, 2 sin a, cos a, cos a, sin 2 a, divide by a ही, clear है, अब आप एक छूटा सा काम करेंगे, देखू, क्या करने वाला हमें, आगे देखे, यह जो expression लिखावा था n, sin 2n-pi वाला, उसमें मैंने 1 add किया, 1 subtract कर दीजे, ठीक है, नीचे 2n plus 1 तो था ही, उसमें कोई लफडा ही नी और साथ में pi है, समना आगया, क्या मेरी बात समना रही है, अमने क्या किया बटा, यह जो 2n था, नीचे 2n plus 1 है, तो उपएवाला जो 2n था, उसमें plus 1 minus 1 कर दिया, कर दिया, ठीक है, अच्छा, नीचे वाला जो पार्ट है, तो सेम ही रहेगा बटा, तो नीचे वाले पार्ट को हमने छेडानी है, यह वाला पार्ट हमारा as it is रहेगा, तो 2 sin pi upon 2n plus 1, शौर, अब क्या करेंगे, बहुत सिंपल सा कुशन हो गया है, यह कुशन मेरे खाल से कोई भी ऐसा स्टूडेंट नहीं, जो इसके आगे नहीं कर सकता, बेटा, जब डिवाइड करोगे ना, तो 2n plus 1, डिवाइड by 2n plus 1, वन आएगा, तो pi अचेगा, तो sin pi minus pi upon 2n plus 1, ठीक है, निचा आजाएए, निचा आएगा, 2 sin pi upon 2n plus 1, और यह कैंसल हो गया, आंसर is 1 by 2, आंसर is 1 by 2, वन आगया कुशन कैसे करना था, तो यह तरीका है, यह अप्रोच ऐसे कुशन को solve करने की, चलिए, हम जलते हैं next part पर, okay, next, okay, यहाँ पर अपने इस कुश्चन को करते हैं, start करते हैं, देखो, यह कुश्चन लिखा हुआ है, आपसे बुचा गया है, sin 2 alpha, फिर sin 3 alpha, फिर sin 4 alpha, ends on sin alpha, यह कुश्चन आपको दे रखा है, उसने साथ में कुश्चन में लिखा है, कि n प्लस 2 alpha की value 2 pi के बराबर है, पर इस कुश्चन को करते हैं, यहाँ पर देखो, अगर हम, भई हमें दिख रहा है कि angles ap में है, angles का difference है, वो कितना है, alpha है, okay, लेकि number of terms कितनी है, number of terms n नहीं है, यह alpha से start नहीं हो रहा है, यह 2 alpha से start हो रहा है, तो चुकि यह 2 alpha से start हो रहा है, तो इसका मतलब क्या हो है, बिटा, जो difference, number of terms है, वो n नहीं, n-1 है, कितनी है, n-1, तो मैं formula लगाँगा, तो formula क्या लगाँगा, sin, number of terms, n-1, into difference of angle by 2, ठीके न, नीचे आजाएगे, sin, difference of angle by 2, ठीके है, इधर क्या लिखेंगे, sin, आगे क्या लिखेंगे, first angle plus last angle, first angle plus last angle, first angle plus last angle by 2, परिकत, नहीं, आगे यहां तक, चलिए, आगे बढ़ जाते हैं, तो यह part आपके बाद ऐसे ही चल रहा है, तो sin, ठीके, हमने लिखी लिया, sin n-1, तो n-1 alpha by 2 तो चली रहा है, as it is चलता रहेगा, नीचे अपने पास sin alpha by 2 चली रहा है, as it is चलता रहेगा, इधर आ जाईगे, ठीके, अचा 2 alpha plus alpha की value कितनी है, ठीके न, n alpha plus 2 alpha की value कितनी है, 2 pi, ठीके, तो स्कोट आपर कहा है, 2 pi, कहा है, 2 pi, 2 से 2 cancel हो गया, कितना हागे, sin pi, कितना हागे, sin pi, sin pi कि वलो कितनी, 0, answer बोलो कितना हैगा, 0, तो answer will be 0, clear, तो स्कुशन का अंसर क्या होगा, 0 होगा, next, okay, अब हम नेक्स कुशन की तरफ चलते हैं, तेकि नेक्स कुशन आपके सा is less than 90, तब को होता है, find the value of M plus N, को एककर देम start करते है, देखो, पहले kql1 रखो इसमे, kql1 रखो कितना हागा, kql1 रखो कितना हागा, kql1 रखो कितना हागा, sin 5 आएगा, plus sin 10 आएगा, ठीक है, plus sin 15 आएगा, ठीक है, या जाएगा, और last में, जब kql1 रखेंगे, तो य आएगा, sin 175 आएगा, ठीक है, equal to क्या लिखेंगे, 10 M by N आएगा, 10 M by N आएगा, तो प्रॉलम नहीं है, आगे है, आच्छा, angles आप उनको दिख रहा है, angles किसमें है, AP में, कैसे, 5 के और 10 आ रहा है, 10 के बाद 15 आ रहा है, 15 के और 20 आ रहा है, 15 किसमें है, AP में, तो अगर angles AP मे आएगे हैं, तो हम formula लगाएंगे, formula लगाते हैं, to sign number of terms, number of terms कितना है, 35, number of terms कितना है, 35, difference of angle कितना है, 5, divide by 2, clear, इधर आजाईगे, नीचा आजाईगे, साइगे, difference of angle by 2, ठीक है, इधर आजाईगे, Sine, First Engle Plus Last Engle by 2, First Engle Plus Last Engle by 2, First Engle Plus Last Engle का मतलब हो गया, 5 plus 175, 5 plus 175 हो गया, 180, 180 by 2, 180 by 2 हो गया, Sine 90, Sine 90 के विली, 1 है, क्या मेरी बास सौनना आ रही है, बिल्कुल आ रही है, हम यहां तक आने के बाद एक छूटा सा काम और करते हैं हम, यह 175 by 2 है, और ये अपने पास sin 5 by 2 है, तो मैंने क्या किया, sin 175 by 2 को तो मैंने ऐसे ही रखा, ठीक है, और नीचे वाले को लिख लिए हैं मैंने 180 minus 175 by 2, चेक कर लें आप लोग, ठीक गरबट तो नहीं करी है, यह गरबट कर दिया है, यह मैंने लिखा है, यह थोड़ा सामने mistake कर दी है, इस को सही कर रहा हूँ मैं, देखिए हमने क्या क्या, यह sin है बटा, तो sin नहीं रहेगा, और यह 5 by 2 को मैंने लिखा है, 90, 90 minus 175 by 2, क्या मैं sin 5 by 2 को 90 minus 175 by 2 लिख सकता हूँ, बिल्कु लिख सकता हूँ, 100% लिख सकता हूँ, तो sin 175 by 2 है, और 90 minus theta, sin 91 theta बटा क्या होगा, तो देखिए, sin यह आगे अपने पास, 175 by 2, okay, और sin 91 theta बन गया, cos theta, sin 91 theta बन गया, cos theta, clear, तो क्या यह expression, क्या यह expression 10 175 by 2 बन गया, क्या यह expression 10 175 by 2 बन गया, yes, तो this expression becomes 10 175 by 2, and that is equals to 10 M by N, सबना गया, तो यह आपका answer है sir, अपका answer देख लीजिए, आप से पूछा था M plus N की value क्या होगी, तो आपको देखी गया होगा, M कितना होगा बटा, 175, okay, N कितना होगा, 2, यह relatively prime ही, okay, तो M plus N कितना आएगा, M plus N आएगा, 177, M plus N कितना आएगा, 177, clear, तो यह आपका answer है, okay, चौर, तो यहाँ पर आपका answer आगे है बटा, यह answer आएगा अपका question का 177, okay, इस question को start करते हैं, देखिए, question में लिखा है, alpha and beta are the roots of this equation, ऐसा लिखा होगा है, question में लिखा होगा है, alpha and beta इस equation के root है, तो आप अपता ही, alpha plus beta कितना आएगा, alpha plus beta अगर आप मुझसे पूछोगे, तो मैं बूलूँगा, सर, minus N थीटा आएगा, ठीक है, alpha, beta कितना आएगा, alpha बिटा आप मुझसे पूछोगे, तो वन अपन करके लिखूंगा, तो यह alpha की पूछ 12 आएगा, यह beta की पूछ 12 आएगा, यह इदर आएगा, alpha की पूछ 12, beta की पूछ 12 यह आएगा, ठीक है, और नीचे आएगा, alpha minus beta की power 24, यह cancel हो गया, तो गया, अब हमें करना है, हमें simple ता काम करना है, आपको बताओ, यह दो हमें बल्तपनड़ीर की पूछ 12 है, यह दो हमें आताई है, इसमें को इशू नहीं है, हैच Led मुछ 2022 हाई है अब मुझे है, alpha minus beta, क्या चाहिए alpha minus beta, इनी कालना हमें आता है, कैसे निकालते एलफा मैनेस बीटा ऑटा। अंडरूट d by mod aanne रूट d by mod a अंडरूट d by mod a तो हम लिख लहती है ईलफा मैनेस बीटा। तो अंडरूट d क्या होगा वेटा अंडरूट d होगा sin2 theta प्लस एट sin theta टिवाइट बाई ए तो बने ए टिक है संद्ण आ गया तो एलफा मैंस बीटा होता है बटा रूट डी बाई मॉड तो रूट दी तो निकाली लेंगे साइन स्कूर तीटा प्लस 8 श्लीटा हो जाएगा डिवाइट बाई मैं है, इसका square करूँगा, तो alpha minus beta का square आएगा, square आनिक बाद यहां लिखा हुआ, 24 तो power 12 हो गई, clear, अब बताओ alpha beta की value कितनी थी, alpha beta की value थी, minus 2 sin theta, ठीक है, तो यहां रख देता हूँ, मैं 2 की power 12, sin की power 12, ठीक है, 2 की power 12, sin की power 12, नीचे से मैंने sin theta कामल लिया, तो sin की power 12 बाहर आएगा, बचेगा कितना बिटा, s plus 8 की power 12 बचेगा, clear, तो यह cancel हो गया, बचा हुआ आपका अंसर है, तो what is your answer, the answer is 2 की power 12 upon sin theta plus 8 की power 12, है न, 2 की power 12 upon sin theta plus 8 की power 12, then the correct answer is D, then the correct answer is D, okay, तो यहां पर जाकर हमारा trigonometry phase 1 कवर होता है, हमने कोशिश पूरी किये, देखी, एक lecture में topic को कराना हमिशा tough होता है, तो हमने कोशिश किये, कि जिस तरह कोशिशन जेई में में आते हैं, वो हमें आने चाहिए, या हमने जो headings, जिस पर कोशिशन वो पूछ सकता है, वो सारी हमने cover करने की कोशिश किये, तो आप लोगों को मेरे साब से डेफिनिटली इस lecture से कुछ ना कुछ फाइदा होगा, थैंक्यू, धन्यवाद, प्यारे बच्चों, आप सब का प्यारोस ने हमें जिस तरीके से मिल ला है, कई बच्चे हमें कमेंट करते हैं कि सर इस टॉपिक पर वीडियो बनाईए, आप लोग क्या करिए, आप हमारे चैनल पर बेल आइकन को दबाईए, जिससे जो भी नोटिफिकेशन हम अपने चैनल पर दे रहे हैं, वो सारे नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिलते रहें, और फिर आप उसके अंदर जा करके जो वीडियो आपको दिये गए, उन वीडियो को एक बड़ जरूर देखें, यूकि कई बर ऐसा होता है, जिस टॉपिक के आप डिमांड हमसे कर रहे होते हैं, वो टॉपिक अलड़ी हमने डाला हुआ होता है, कि इसमें अपने वीडियो में, तो आप जा करके उस वीडियो को पूरी तरीके से देख सकते हैं, आपका जो भी हमें प्रेम और इसने मिल ला है, उससे मोशन की टीम बहुत जादा काम करने के लिए उस्सुख हो चुकी है, और हम आपको इसी तरीके से आप हमाएं साथ लगे रहे हैं, अपना प्रेम और इसने हमें देते रहे हैं, और हम आपके लिए मैनत करते हैं, थैंक्यू, सो मच.